हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे साथ। मेरा नाम है तान्या शर्मा। और यार पहले तो ना डर मत जाना, ठीक है, मेरी बात सुन लो जल्दी से। इतनी बड़ी वीडियो देख के डर मत जाना, क्योंकि आपकी जो फर्स्ट फ्लाइट किताब है, ठीक है, फर्स्ट फ्लाइट किताब में छह चैप्टर है, वो छह के छह चैप्टर आपको इस वीडियो में मिलेंगे। हर एक चैप्टर को मैंने 10 से 12 मिनट में समझाने की कोशिश करी है। यानी कि अगर आप एक तरीके से देखो, अगर मैं आपको छह वीडियो देती 10-10 मिनट की, वो सारी मैंने इकट्ठे दे दी कि आपको इधर उधर you know ढूंढना ना पड़े, इधर उधर भटकना ना पड़े, इसलिए मैंने क्या करा है, हर एक चैप्टर को शॉर्ट में, जैसे आपको रिवाइज INDIA के अंतर्गत सारे ही Chapters को शॉर्ट में पढ़ाया जा रहा है, मैंने क्या करा, जैसे मैंने क्लासेस में भी बताया था, हर एक चैप्टर जैसे अ लेटर टू गॉड है, 10 मिनट से अंदर मैं आपको पढ़ा दूंगी, ठीक है। तो अगर आपको कोई चैप्टर स्किप करना है, आगे बढ़ना, आप आगे बढ़कर भी इस वीडियो को देख सकते हैं। छह चैप्टर आपको इस वीडियो में मिलेंगे, हर चैप्टर आपको बहुत ही छोटे फॉर्म में मिलेगा। समझ में आया? बहुत ही छोटे और आसान तरीके से मैं कोशिश करूंगी आपको समझाने की, ताकि यार आपको आ, पूरी पूरी बुक ना पढ़नी पड़े और रिवाइज करना हो तो बस आप ये वीडियो खोलो, अपने लगाओ ईयरफोन्स और आराम से बैठकर देखो, 10 मिनट में आपका एक चैप्टर रिवाइज हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो शुरू करते हैं हमारे पहले चैप्टर से, अ लेटर टू गॉड से। अ लेटर टू गॉड बच्चों मैं आपको पहले ही बता दूं, जी एल फ्यूंतेस ने लिखा हुआ है। मैं आपको गारंटी दे रही हूं, अगर आपने 10 मिनट, सिर्फ 10 मिनट यहाँ पे कान खोलकर मेरी बात सुन ली, आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। शुरू करें, टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करेंगे। अ लेटर टू गॉड बच्चों जी एल फ्यूंतेस ने लिखा हुआ है। इस चैप्टर के अंतर्गत एक फार्मर होता है जिसका नाम होता है लेंचो। लेंचो का जो घर होता है, ये क्वेश्चन बहुत बार आ जाता है कि लेंचो का घर कहाँ था। लेंचो का घर था on the crest of a low hill. Crest का मतलब क्या होता है? Top of a low hill. आप बोलोगे टॉप भी लो भी, मैडम ये क्या है? देखो लो हिल मतलब कम हाइट की पहाड़ी है, जो पहाड़ी देख रहे हो ये कम हाइट की है, बट ये कम हाइट की पहाड़ी के टॉप पर इसका घर है। पहाड़ी कम हाइट की है बट उसके टॉप पर, टॉप को क्रेस्ट भी बोलते हैं, उस पर लेंचो का घर था। अकलौता घर था इसका, पूरी की पूरी घाटी में, पूरी की पूरी वैली में इकलौता घर था, ठीक है। लेंचो फार्मर की बच्चों एक पूरी की पूरी you know जमीन थी जिस पर वो क्या करता था, खेती करता था। किस चीज की फील्ड थी? राइप कॉर्न की। कॉर्न क्या होता है? भुट्टा। भुट्टा होता है ना, आप यहाँ पे फोटो देख सकते हो, इस चीज की उसकी फील्ड थी। इतना समझ में आया? अब आपको पता ही यार, एक किसान इतनी मेहनत करता है बेचारा कि कुछ उसका अपन वही नहीं, अंदाजा ही नहीं लगा सकते। अब लेंचो जब बच्चों बहुत मेहनत करता है अपनी फील्ड के ऊपर, उसे केवल एक चीज का इंतजार होता है, वो क्या होती है? बारिश। तो पूरी सुबह, एक दिन वो पूरी की पूरी सुबह कुछ इस प्रकार बैठ जाता है और कौन सी दिशा में देखता है? नॉर्थ ईस्ट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना।
लेंचो कहाँ देख रहा था? टुवर्ड्स द स्काई, आसमान की तरफ देख रहा था। कौन सी दिशा में देख रहा था? नॉर्थ ईस्ट की दिशा में देख रहा था, नॉर्थ ईस्ट की दिशा में वो देखता रहा। और उसने अनुमान लगाया, यहाँ पर बैठकर ना उसने अनुमान लगाया कि यार आज तो बारिश होकर रहेगी, आज मुझे दिख रहा है कि बादल आ रहे हैं नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन से, आज बारिश होगी। बच्चों जैसा उसने अनुमान लगाया था बिल्कुल वैसा ही हुआ। जब उसकी बीवी ने उसको, लेंचो को और उसके पति को अंदर खाना खाने बुलाया, उसी टाइम ड्यूरिंग द मील उन्होंने क्या देखा? Big drops of rain began to fall, के बड़ी बड़ी बूंदें जो बादल नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन से आए, बड़ी बड़ी बूंदें गिरना शुरू हो गई हैं, बारिश आना शुरू हो गई है। बच्चों लेंचो की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था, क्योंकि उसकी जो फील्ड है, उसकी जो जमीन है, उसको बारिश की जरूरत थी। बारिश अच्छी मतलब ठीक ठाक होती, जितनी जरूरत थी तो फसल अच्छी होती, फसल बेच के पैसे आते। तो एकदम से बारिश देखकर लेंचो इतना ज्यादा खुश हो गया बच्चों कि खुशी के मारे उसने बारिश की बूंदों को क्या बोला? न्यू कॉइन्स। हम लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, सिल्वर कॉइन्स बोलाते हैं, बट सिल्वर कॉइन्स हम आगे पढ़ेंगे, सिल्वर कॉइन्स इसका आंसर नहीं है। बारिश की जो बूंदें हैं उसकी तुलना उसने किससे करी? न्यू कॉइन से, क्योंकि अच्छी फसल आएगी तो पैसे भी अच्छे आएंगे। बड़ी ड्रॉप्स को उसने बोला टेन सेंट। सेंट क्या होता है बच्चों? करेंसी होती है, जैसे INDIA में पैसा है वैसे ही लेटिन अमेरिका की साइड एक करेंसी है सेंट, कि दस सेंट उसने बोला बड़ी ड्रॉप को और छोटी ड्रॉप्स को बोला फाइव सेंट, कि जो बारिश की छोटी बूंदें हैं वो फाइव सेंट्स हैं। तो अगर पेपर में आए कि उसने रेन ड्रॉप्स को किससे कंपेयर किया, न्यू कॉइन से कंपेयर करा। सब कुछ अच्छा जा रहा था बच्चों, सडनली एकदम से बहुत ही तेज तेज हवाएं चलने लग गई, ठीक है, और उन हवाओं के साथ बच्चों हेल स्टोन्स, हेल स्टोन्स मतलब क्या होता है? ओले। बचपन में आपने खाए होंगे छोटे छोटे ओले, छोटे छोटे ओले गिरने लग गए। अब जब ये हुआ तो उसे डर लगने लगा कि यार अब तक तो ठीक था, बट ये तो तूफान बनता जा रहा है, हवाएं चल रही हैं, ओले गिर रहे हैं। These truly did resemble new silver coins. Resemble मतलब सिमिलर, एक जैसा दिखता। अब ओलो को उसने न्यू सिल्वर कॉइन्स बोला था, समझ में आया, क्योंकि ओले व्हाइट व्हाइट होते हैं। तो इन दो क्वेश्चन में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, बोर्ड की परीक्षा में कंफ्यूज नहीं होना है बेटा। यहाँ पर उसने रेन ड्रॉप्स क्वेश्चन आए, अगर रेन ड्रॉप तो रेन ड्रॉप को उसने न्यू कॉइन्स बोला था, बट अगर आए ओले हेल स्टोन, हेल स्टोन को सिल्वर कॉइन बोला था। ये दोनों चीजें क्लियर हैं। अब भाई क्या होता है, धीरे धीरे देखते हैं तूफान बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, पूरी की पूरी जो फसल है, पूरी की पूरी जो फील्ड है वो व्हाइट हो जाती है। ऐसा लगता है कि किसी ने नमक से कवर कर दिया हो। हर जगह ओले ही ओले दिखेंगे तो फील्ड तो व्हाइट दिखेगी, यहाँ पूरे पूरे ओले ही ओले ओले ओले, पूरी फसल खराब। तो ऐसा लग रहा है कि सॉल्ट डाल दिया हो, किसी ने नमक डाल दिया हो। एक भी लीफ, एक भी पत्ता बच्चों पेड़ों पर नहीं बचा था, इतना भयानक वो तूफान था। और उसके जो भुट्टे थे, जो कॉर्न की फील्ड थी, वो पूरी तरीके से तहस नहस हो चुकी थी, डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। लेंचो बच्चों बहुत ज्यादा उदास हो जाता है और वो अपने फैमिली वालों को बोलता है that a plague of locust. Plague of locust मतलब लॉकस्ट वो कीड़े होते हैं जो फसल में लग जाते हैं। वो बोलता है अगर उनका भी झुंड आया होता ना तो वो भी इतना नुकसान नहीं करके जाता, वो भी इससे ज्यादा हमारे लिए छोड़ जाता, बट इन ओलों ने तो हमारा बहुत ज्यादा नुकसान कर दिया है।
पूरी रात बच्चों लेंचो बहुत दुखी रहा, लेंचो रोता रहा। Lencho thought only of his one hope, the help of God. Lencho केवल अपने एक ही होप के बारे में सोचता रहा। कौन सा होप? गॉड, कि अब केवल मेरा भगवान ही मुझे बचा सकता है। क्योंकि बचपन से जैसे हमें सिखाया जाता है वैसे ही लेंचो को भी सिखाया गया था कि केवल एक भगवान ही है जिसकी आंखें सब देख रही हैं, जो तुम्हारे दिल के अंदर भी है ना, जो तुम्हारे माइंड में चल रहा है वो भी भगवान को पता है। तो लेंचो को लग रहा था अगर भगवान को पता है, सब पता है, तो अब भगवान ही मेरी मदद करेगा। Lencho was an ox of a man, यानी कि बहुत ही स्ट्रांग आदमी था लेंचो, बिल्कुल अपनी फील्ड्स में इतनी कड़ी मेहनत करता था, एनिमल की तरह काम, यानी कि बहुत ही कड़ी मेहनत वो करता था। Still he knew how to write. यहाँ पर ये क्यों लिखा है कि फिर भी उसे पता था कैसे लिखना है, क्योंकि जनरली बच्चों जो फार्मर होते हैं, किसान होते हैं, उन्हें लिखना पढ़ना नहीं आता, ऐसा हम लोग सोचते हैं। बट यहाँ पर दिखाया गया है कि ये जो किसान था लेंचो, इसे लिखना पढ़ना आता था। अब इसने क्या डिसाइड करा, इसने बोला मैं भगवान को एक पत्र लिखूंगा, एक लेटर लिखूंगा। अब हम सबको पता है कि भगवान है, बट हमने कभी ऐसा नहीं किया कि हम लेटर लिखकर देकर आए हो पोस्ट ऑफिस, है ना, कि भगवान को पहुंचा दो। तो उसने अगले संडे डे ब्रेक मतलब सुबह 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 उसने क्या करा बच्चों, उसने लेटर लिखना शुरू करा और उसने वो सोचा कि मैं ये खुद पोस्ट ऑफिस ले जाऊंगा और मेल करूंगा। And it was nothing less than a letter to God. वो जेन्युइनली बच्चों भगवान के लिए उसने लेटर लिख दिया था। लेटर के अंदर उसने हंड्रेड पेसोज मांगे थे, ठीक है, कि भगवान मेरी फसल खराब हो गई है, मुझे पैसे की जरूरत है, अगर आपने नहीं दिए तो मैं और मेरी फैमिली इस साल भूखे मर जाएंगे। अब बच्चों वो जाता है, जैसे आप देख सकते हो, जाके अपना लेटर डाल आता है। वो लेटर उठाता है पोस्ट ऑफिस का एक कर्मचारी और बहुत हंसता है कि अरे ये कैसा एड्रेस है कि भगवान को लेटर दे आओ, भगवान कहाँ है, क्या मैं कैलाश जाकर लेटर दे आऊं? तो वो जाता है हंसते हंसते अपने पोस्ट मास्टर के पास और उसे जाकर वो लेटर देता है। बच्चों पोस्ट मास्टर की बहुत अहम भूमिका है इस चैप्टर में। वो एक फैट एमिएबल, एमिएबल मतलब क्या होता है, फ्रेंडली, बहुत ही हंसमुख किस्म का आदमी होता है। वो भी हंसता है बट तुरंत एकदम वो सीरियस हो जाता है, इमीडिएटली ही टर्न सीरियस। क्यों हो गया वो सीरियस? क्योंकि उसने देखा कि लेंचो की श्रद्धा कितनी है, किसने भगवान को लेटर लिख दिया, तो एकदम से उसे उसकी श्रद्धा का एहसास हुआ और वो हंसना बंद कर दिया। और ताकि बच्चों उसकी श्रद्धा डगमगाए ना, क्योंकि भगवान खुद तो आकर पैसे देंगे नहीं, भगवान किसको भेजते हैं, भगवान आ, हमारी मदद के लिए अपने रूप में किसी और को भेजते हैं, राइट, किसी और के रूप में ही आते हैं। तो वही बात है यहाँ पर कि भाई लेंचो का भगवान से विश्वास डगमगाए ना, तो पोस्ट मास्टर के पास एक आइडिया आया कि इस लेटर का आंसर मैं कर देता हूँ, जवाब मैं दे देता हूँ। जैसे ही उसने लेटर खोला उसे पता चला कि खाली जवाब नहीं भैया, इसको तो पैसा चाहिए, इसको पैसे की जरूरत है। क्योंकि पोस्ट मास्टर एक अच्छा आदमी था, उसने बच्चों मदद मांगी अपने जितने भी कर्मचारी थे पोस्ट ऑफिस के, अपने दोस्त से दोस्त थे, और यहाँ तक कि अपनी सैलरी का पार्ट भी उसने दे दिया। उसके फ्रेंड्स भी बहुत आभारी थे, ऑब्लाइज थे कि हम कुछ चैरिटी के लिए कर रहे हैं, परोपकार कर रहे हैं, हम किसी के ऊपर किसी की मदद कर रहे हैं, तो सब लोगों ने थोड़े थोड़े पैसे जमा करे।
एंड बच्चों, फिर भी वो केवल सत्तर पैसों ही अरेंज कर पाए। लेंचो ने सौ मांगे थे बट वो केवल सत्तर पैसों लिटिल मोर देन हाफ़ ही वो लोग अरेंज कर पाए। अब क्या होता है बच्चों, जब उसने वो कर दिया तो पोस्ट मास्टर को खुशी हो रही थी कि लेंचो आएगा, खुश होगा, चौकन्ना होगा कि भगवान ने पैसे भेजे हैं। उसने पोस्ट मास्टर ने कहीं भी लेटर में ये नहीं लिखा कि वो उसने करा है, उसे कोई क्रेडिट नहीं चाहिए था, वो बस मदद करना चाहता था। जब ने लेंचो ने आकर बच्चों चिट्ठी को कलेक्ट करा तो not the slightest surprise was there on seeing the money. उसके चेहरे पे बिल्कुल कोई सरप्राइज़ ही नहीं था। अगर हम भगवान को पत्र लिखे और भगवान हमारा पत्र वापस कर दे, हम चौकन्ने हो जाएँगे, अरे ये कैसे, ये तो चमत्कार हो गया, राइट। बट उसको नहीं था, उसको पूरा विश्वास था कि भैया भगवान तो देंगे ही देंगे, ऐसा कॉन्फिडेंस था उसका, वो बिल्कुल सरप्राइज़ नहीं हुआ। बट वो बहुत गुस्से में हो गया बच्चों जैसे ही उसने पैसे काउंट करे, क्योंकि उसने सौ पैसों मांगे थे, राइट, और उसको मिले सत्तर। तो अब उसने क्या करा बच्चों, उसने दोबारा से यहाँ से लिया एक पत्र लिखने के लिए भगवान को बहुत गुस्से में, और उसने लिखा कि गॉड जो मैंने आपसे पैसे मांगे थे ओनली सेवेंटी पैसों रीच्ड मी, केवल सत्तर पैसों मेरे पास आए हैं, मेरे को प्लीज बाकी के पैसे भी भेजिए, मुझे बहुत जरूरत है। उसे पता था कि भगवान ना तो गलती कर सकते हैं, ना भगवान लेंचो की बात को मना कर सकते हैं। तो उसने क्या बोला कि आप पैसे तो भेजिए बट आप ये पोस्ट ऑफिस वालों के जरिए मत भेजिए, क्योंकि ये पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी कौन है, they are the bunch of crooks. Bunch of crook मतलब ये बदमाश लोग हैं, ये बेईमान लोग हैं, ये ईमानदार नहीं है, इन्होंने मेरे पैसे चुरा लिए। और उसने लेटर साइन करा लेंचो। यहीं पर चैप्टर खत्म होता है और चैप्टर की सबसे बड़ी आयरनी है। आयरनी क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है बोर्ड एग्जाम के लिए। आयरनी क्या होता है, जब हमने कुछ और सोचा हो बच्चों और बिल्कुल कुछ और ही रिजल्ट आ जाए, है ना। यहाँ पर जिन लोगों ने उसकी मदद करी, लेंचो ने बदले में उन्हीं पर शक करा, वो है आयरनी, कि इंसान को इंसान पर भरोसा नहीं है। समझ में आया चैप्टर? सो आई होप आपको ये चैप्टर पूरा का पूरा समझ में आया होगा और ऐसे ही आपकी फर्स्ट फ्लाइट बुक के सारे Chapters आपको आगे देखने मिलेंगे। सो आई होप आपको समझ में आया होगा। हाय गाइस, तो हमारा सेकंड चैप्टर है Nelson Mandela a long walk to freedom. ये चैप्टर ना यार बहुत सारे बच्चों को ना बहुत टफ लगता है, बट गारंटी है अगर तुम लोग 10 से 12 मिनट टिक कर बैठ जाओ तुम्हें ये चैप्टर के अंदर का सब क्लियरली समझ में आ जाएगा। ठीक है, सो डायरेक्ट चैप्टर के अंदर जंप करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा पहले बता दूं कि ये चैप्टर है किस बारे में, ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। ये जो चैप्टर है बेटा, ये है नेल्सन मंडेला के बारे में। नेल्सन मंडेला कौन थे हम सबको पता है, South African anti apartheid revolutionary. Apartheid क्या था, एक ऐसा सिस्टम था जिसके बेसिस पे भेदभाव किया जाता था, डिस्क्रिमिनेशन होता था। अगर आप लोग काले हो तो गोरे लोग बहुत भेदभाव करते थे, यहाँ नहीं आना, वहाँ नहीं जाना ना, एक तरीके से टॉर्चर करते थे। तो इस सिस्टम के खिलाफ नेल्सन मंडेला खड़े हुए थे। उन्होंने एक पार्टी भी ज्वाइन करी थी बेटा, अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस उसका नाम था, ठीक है। एंड इसके चलते बहुत साल उन्हें जेल में भी बिताने पड़े थे। बहुत संघर्ष के बाद फाइनली डेमोक्रेटिक इलेक्शंस हुए थे साउथ अफ्रीका में 1994 में, ठीक है। और नेल्सन मंडेला बने थे first black president of South Africa, first black president. इतना समझ में आया? 1994 से लेके 1999 तक बच्चों वो उन्होंने सर्व किया as the president of South Africa. And ये आपको याद रखना है कि ये ऐसे पहले प्रेसिडेंट थे जो कि इलेक्ट किए गए थे in a full representative democratic election, ठीक है। फुली तरीके से आ, सारे जो भेदभाव हैं उन्हें छोड़ के डेमोक्रेटिकली ये जो थे नेल्सन मंडेला, इन्हें इलेक्ट किया गया था। इतना समझ में आया? अब ये जो चैप्टर है ना लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, ये एक ऑटोबायोग्राफी है। ऑटोबायोग्राफी क्या होता है? जब आप अपनी लाइफ के बारे में खुद ही लिखते हो, जैसे ऑटोमेटिक मशीन वो खुद ही चलती है, है ना, ऑटोमेटिक चीजें खुद चलती है, वैसी ऑटोबायोग्राफी मतलब जब हम अपनी लाइफ के बारे में खुद लिखते हैं। सो ये नेल्सन मंडेला ने अपनी लाइफ के बारे में खुद लिखा है, संघर्षों के बारे में। तो जो पूरी की पूरी इनकी ऑटोबायोग्राफी है उसमें से एक चैप्टर, सिर्फ एक चैप्टर उठाया गया है जो आपको यहाँ पर पढ़ाया गया है, ठीक है, क्लास टेंथ में। उस चैप्टर का नाम है इनॉग्रेशन, यानी कि उद्घाटन। किस चीज का उद्घाटन? जब वो प्रेसिडेंट बने और जिस दिन उन्हें शपथ लेनी थी, वो उस स्पीच को, उस शपथ को यहाँ पर इस चैप्टर में दिखाया गया है। इतना याद रहेगा। अगर किसी बच्चे को अपार्थाइड नहीं पता तो वो यहाँ से पढ़ सकता है कि अपार्थाइड क्या होता है। बेसिकली आपको याद रखना है कि अपार्थाइड एक पॉलिटिकल सिस्टम था साउथ अफ्रीका में, जिसके बेसिस पे भेदभाव किया जाता था, सेपरेट किया जाता था लोगों को on the basis of their colour, black and white. इस चैप्टर के अंदर नेल्सन मंडेला ने एक हिस्टोरिक ओकेजन यानी कि एक ऐतिहासिक घटना के बारे में बात करी है। घटना का नाम है इनॉग्रेशन। बताया है कि किस तरीके से जब वो वहां पे स्पीच दे रहे थे तो वो कितने ज्यादा इमोशनल हो गए थे, है ना। और फिर उन्होंने बताया कि कैसे उन्होंने इतने ज्यादा भेदभाव वाली सोसाइटी से आज एक ऐसा समाज बनाया है जहां पर कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, चाहे कलर के बेसिस पे, कास्ट के बेसिस पे, रिलीजन के बेसिस पे कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। समझ में आया? चैप्टर शुरू करें। एक आइडिया आप लोगों को लग गया होगा चैप्टर किस बारे में है। मैं बहुत आसान तरीके से बहुत जल्दी ये चैप्टर समझाऊंगी। बोर्ड की परीक्षा में जौन जौन सी चीजें आपको दिमाग में रखनी है केवल वही चीजें आपको बताऊंगी, एक्स्ट्रा नहीं पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो सबसे पहले बच्चों ये चैप्टर की शुरुआत होती है, आपको ये डेट याद रखनी है। जितनी भी चीजें मैं बताऊंगी मैं दोबारा बोल रही हूँ, बोर्ड एग्जाम, बोर्ड की जो परीक्षा है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊंगी, तो सारी चीजें ध्यान रखना। सो, बच्चों 10 मई 1994 का दिन था, दिन एकदम ब्राइट और क्लियर था।
जो इनॉग्रेशन सेरेमनी है, यानी कि जो शपथ लेनी है उन्हें, है ना, आज से वो प्रेसिडेंट बने, उन्हें जो शपथ लेनी है वो हो रहा था वहाँ of the first non racial government. Non racial government एक ऐसी सरकार जो आपके कलर के बेसिस पे भेदभाव नहीं करती, एक ऐसी सरकार का जन्म हो रहा था। हो कहाँ रहा था, कौन सी जगह पे, ये भी बहुत बार क्वेश्चन आ जाता है बोर्ड में, याद रखना। Lovely amphitheatre in the Union Buildings in Pretoria, ठीक है, यहाँ पर हो रहा था। It was the largest gathering of international leaders, बहुत सारे इंटरनेशनल लीडर्स आए थे बच्चों, ठीक है, बहुत सारे, मतलब 140 कंट्रीज से भी ज्यादा कंट्रीज से इंटरनेशनल लीडर्स आए थे जिन्होंने इस सेरेमनी को अटेंड करा था। सबसे पहले मिस्टर डी क्लर्क ने सेकंड डिप्यूटी प्रेसिडेंट की शपथ ली, फिर थाबो ने फर्स्ट डिप्यूटी प्रेसिडेंट की और फाइनली नेल्सन मंडेला की बारी आई तो उन्होंने शपथ ली as the first black president of South Africa. अब जब वो शपथ ले रहे थे, ऑब्वियसली, ऑब्वियसली बात है उन्होंने अपनी स्पीच भी देनी थी, राइट। तो अपनी स्पीच के अंदर वो बताते हैं कि कैसे सदियों से, कैसे सेंचुरी से ये जो साउथ अफ्रीका है, that was the seat of white supremacy, यानी कि केवल यहाँ पर व्हाइट गोरे लोगों का ही रूल था, गोरे लोगों का ही शासन था, उन्होंने ही अपना यहाँ पर, आ, भारी पन एक तरीके से बोल सकते हो वो लागू कर रखा था। Now the presence of all people confer glory and hope to the newborn liberty. Liberty मतलब फ्रीडम, आजादी। वो बोलते हैं आज हम सब यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं, किस लिए? क्योंकि हमें एक नई नई क्या मिली है, आजादी मिली है। The blacks who were considered as outlaws not so long ago were hosting the nations of the world on their soil. यानी कि हम साउथ अफ्रीका को ना बच्चों, बाकी के जो देश हैं उन्होंने सबने साइडलाइन कर दिया था, क्यों? इस अपार्थाइड सिस्टम की वजह से। तो वही वो बोल रहे हैं कि हम लोग जिन्हें आउटलॉ कर दिया था, जिन्हें कुछ मानते ही नहीं थे, आज हमारे देश में ही इतने सारे लोग आए हैं और हमें ये मौका मिला है कि हम उन्हें होस्ट करें, यानी कि हम उनका स्वागत करें अपनी इस सॉइल, अपनी इस कंट्री में। देयर विक्ट्री ओवर अपार्थाइड, वो बोलते हैं कि ये जो हमें जीत प्राप्त हुई है ना अपार्थाइड सिस्टम पे, ये हम सबकी जीत है, ये कॉमन विक्ट्री है न्याय की, जस्टिस की, पीस की और ह्यूमन डिग्निटी की, ठीक है। उसके बाद वो बोलते हैं कि अब हम लोग किस किसमें काम करेंगे, अब हम लोग काम करेंगे टू लिबरेट, लिबरेट मतलब फ्री, कि हमारे सारे लोग फ्री हो जाएं, किससे? गरीबी से, पॉवर्टी से, जितने भी उन्होंने you know चीजें सही हैं, जितनी भी बीमारियाँ हैं, जितनी भी गरीबी है, उन सब चीजों से हम अपने लोगों को फ्री करवाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अब वाइट रूल खत्म हो गया है, राइट, एंड अब एक कॉमन गवर्नमेंट आ गई है। Never would South Africa again face the oppression of one by another. Oppression मतलब क्या होता है? अत्याचार के अब कभी भी साउथ अफ्रीका के सॉइल पे अत्याचार नहीं होगा। सो नेल्सन मंडेला ये स्पीच दे ही रहे होते हैं, इतने में ही बच्चों ऊपर आसमान में ना जेट्स, जेट्स पता है ना क्या होते हैं, जब वो चलते हैं तो अपने पीछे एक स्मोक ट्रेल छोड़ते हुए चलते हैं। तो बहुत ही शानदार तरीके से डिस्प्ले हो रहा था ऊपर जेट्स का, एक के पीछे एक हेलीकॉप्टर्स और जेट चल रहे थे, ठीक है, परफेक्ट फॉर्मेशन में वो चल रहे थे। वो क्या दिखा रहे थे, वो ऐसे क्यों चल रहे थे? वो दिखा रहे थे अपनी loyalty, military's loyalty to democracy, to the new government.
ठीक है कि अब जो ये नई गवर्नमेंट इलेक्ट हुई है, इसके लिए हम लॉयल हैं, ठीक है तो अपनी लॉयल्टी दिखा रहे थे। उसके बाद बच्चों दो नेशनल एंथम भी गाए गए। दो नेशनल एंथम क्यों? क्योंकि साउथ अफ्रीका में पहले दो नेशनल एंथम होते थे, एक व्हाइट का और एक ब्लैक लोगों का। तो वो दोनों ही नेशनल एंथम उस दिन गाए गए। अब नेल्सन मंडेला अपनी स्पीच के दौरान बहुत ही ओवरवेल्म्ड यानी कि भावुक हो जाते हैं इतिहास याद करके, हिस्ट्री याद करके। जैसे बच्चों अगर हम भारत की बात करें तो भारत में कितने लोगों ने कुर्बानियां दी, हम लोग हो जाते हैं ना इमोशनल याद करके, राइट, कि अगर उन लोगों ने कुर्बानियां नहीं दी होती तो आज को हम लोग आजाद ना हुए होते। बिल्कुल उसी तरीके से नेल्सन मंडेला भी अपने पेट्रॉइड्स को याद कर कर बहुत ही ज्यादा इमोशनल हो गए। उन्होंने बताया कि कैसे साउथ अफ्रीका में अपार्थाइड का जन्म हुआ था एंड एक ऐसी सोसाइटी, एक ऐसा समाज बन गया था जो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन करता था, बहुत ही हार्श और क्रूअल था, इनह्यूमेन था, यानी कि आप उन, आप ऐसा समझ लो कि ह्यूमैनिटी थी नहीं, इंसानियत थी नहीं उन लोगों के अंदर, इतना ज्यादा टॉर्चर किया जाता था लोगों को। अब वो बोलते हैं कि एक नया सिस्टम बना है इक्वलिटी पे, कि अब सब लोग इक्वल हैं, चाहे उनका कलर क्या हो, चाहे वो फीमेल हो मेल हो, चाहे उनका रिलीजन क्या है, अब सारे लोग इक्वल हैं। अब ओल्ड और क्रूअल सिस्टम यहाँ पर नहीं रहा है। ठीक है, वो ये भी बोलते हैं कि ये जो अपार्थाइड है इसने एक बहुत ही डीप, है ना, एक बहुत ही गहरा जो चोट है वो मेरे लोगों के दिल में छोड़ी है। यार आप किसी पे अत्याचार पे अत्याचार पे अत्याचार करोगे तो उसके दिल में वो डिप्रेशन, वो चोट तो रह ही जाएगी, राइट। तो यहाँ पर नेल्सन मंडेला बोलते हैं कि ये जो डेकेड्स यानी कि ये जो सदियों से एक्सप्लॉइटेशन होता आ रहा है, अत्याचार होता आ रहा है ब्लैक लोगों पे, इसका एक अनइंटेंडेड इफेक्ट भी हुआ। बच्चों very important question board exam में पूछ लेते हैं, अनइंटेंडेड इफेक्ट का क्या मतलब है? अनइंटेंडेड मतलब जो हमने सोचा नहीं था बट वो हो गया। यानी कि अगर मैं आपको INDIA का एग्जाम्पल दूं, INDIA में गोरे लोग आए, रूल करा उन्होंने, उसका एक इफेक्ट क्या हुआ कि हमें हमारे देशभक्त मिले, भगत सिंह मिले। अगर कभी गोरे आए ही नहीं होते, उन्होंने अत्याचार किए ही नहीं होते, तो देशभक्त कौन कहलाता? कोई नहीं। तो वो वही बता रहे हैं कि ये बुरी चीज तो हुई है ना, अपार्थाइड सिस्टम तो आया, बट इससे कुछ ऐसे लोग भी सामने निकल कर आए कि हम इसके खिलाफ लड़ेंगे, हीरोज निकल कर आए कुछ। ठीक है, ये जो हीरोज थे वो बोलते हैं इनमें बहुत करेज, बहुत हिम्मत थी, बहुत विजडम, बहुत समझदारी थी, और ये लोग बहुत जेनरस, बहुत दयालु थे। द ग्रेटेस्ट वेल्थ, बेटा बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, मैं बार बार बोल रही हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। पेपर आ जाता है नेल्सन मंडेला के अनुसार ग्रेटेस्ट वेल्थ क्या था। यहाँ पर मैं चैप्टर के साथ साथ आपको क्वेश्चन भी बताती जा रही हूँ कि कौन सा आएगा। ग्रेटेस्ट वेल्थ आप बोलोगे कि उनके मिनरल्स में नहीं थी, बल्कि ग्रेटेस्ट वेल्थ उनके लिए थी उनके लोगों में, man of such great character, उनके लोगों में। नेल्सन मंडेला के लिए जो सबसे बड़ा खजाना था वो उनके डायमंड या मिनरल नहीं थे। आपको तो पता ही है कि South Africa is very rich in its minerals, है ना। तो साउथ अफ्रीका में मिनरल्स बहुत है, बट वो बोलते हैं मेरा जो असली खजाना है वो मेरे लोग हैं, वो मेरे मिनरल्स या मेरे लिए डायमंड्स नहीं है।
आगे अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मीनिंग ऑफ़ करेज पूछ लेते हैं पेपर में कि नेल्सन मंडेला के अनुसार मीनिंग ऑफ़ करेज क्या है। आप बोलोगे नेल्सन मंडेला ने ये जो मीनिंग ऑफ़ करेज है वो बोलते हैं कि मैंने इन बहादुर कॉमरेड्स कॉमरेड्स मतलब मेरे जो साथी थे इस फ्रीडम की स्ट्रगल में, उनसे सीखा। क्या सीखा? कि courage is victory over fear के डर के ऊपर जीत को ही हम लोग करेज हिम्मत बोलते हैं। एक हिम्मत वाला वो नहीं है जिसे कभी डर ही नहीं लगता। ऐसा नहीं है कि मुझे कभी डर ही नहीं लगता तो मेरे में बहुत हिम्मत है, नहीं। एक हिम्मत वाला वो है बेटा जिसे डर तो लगता है, पर वो उस डर के ऊपर जीत हासिल करता है। ठीक है? तो वो बोलते हैं कि जो मेरे कॉमरेड्स थे, जो मेरे आ, साथ के लोग थे, जो मेरे साथी थे इस फ्रीडम की स्ट्रगल में, वो लोग तैयार थे अपने जीवन को रिस्क पे लगाने के लिए, अपने जीवन की कुर्बानियाँ देने के लिए। क्यों कुर्बान थे? एक आइडिया के लिए। ये जो आज़ादी है, ये क्या, ये एक आइडिया ही तो है, किसी के तो दिमाग में आया होगा ना। तो एक आइडिया के लिए, हमें पता नहीं था हमें आज़ादी मिलेगी भी भी के नहीं, बट एक आइडिया के लिए ये लोग तैयार हो गए अपनी ज़िंदगी कुर्बान करने के लिए, राइट right? सो ये जो फ्रीडम था, ये जो आइडिया था फ्रीडम का, इक्वालिटी का, इस पे इन्होंने अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर दी। Even in the darkest prison, जब इन्हें जेल में भी डाल दिया जाता था ना, तो भी इनके जो होप्स, जो आशाएँ हैं, जो एक विश्वास है, वो नहीं टूटता था। इनके अंदर जो एक आग है ना, वो उसे कभी भी एक्सटिंग्विश, कभी भी बुझने नहीं देते थे। तो यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है कि मीनिंग ऑफ़ करेज क्या है, आप बोलोगे courage is the victory over fear. ठीक है, आगे ट्विन रिस्पॉन्सिबिलिटीज पर भी क्वेश्चन आ जाता है कि नेल्सन मंडेला के अनुसार दो, ट्विन मतलब दो, रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब ज़िम्मेदारी, दो ज़िम्मेदारी मेन कौन सी थी। नेल्सन मंडेला ने बोला बच्चों कि उन्हें लगता है हर इंसान की दो ऑब्लिगेशन, दो कर्तव्य, दो जिम्मेदारियाँ होती हैं। पहली ज़िम्मेदारी duty towards his wife and children, है ना, कि हर हर इंसान की पहली ज़िम्मेदारी क्या है कि अपनी बीवी बच्चे परिवार को संभाले। दूसरी ज़िम्मेदारी क्या है कि अपने लोग, अपने देश के लिए कुछ करें। बट वो बोलते हैं कि साउथ अफ्रीका में ब्लैक लोगों के लिए ये दोनों ही जिम्मेदारियों को फुलफिल करना बहुत मुश्किल था, क्योंकि कोई भी इंसान कुछ करना चाहता तो ये लोग उसको अपनी फैमिली से अलग कर देते, उसे मारते, उसे देशद्रोही बोल देते, है ना। If any black tried to live like a free human being he was punished, उसे पनिशमेंट दी जाती, उसे आइसोलेट यानी कि अकेला कर दिया जाता, एक अकेले काल कोठरी में उसे ज़िंदगी बिताने के लिए छोड़ दिया जाता, अवे फ्रॉम हिज फैमिली, है ना, उसे रेबेल, विद्रोही कंसीडर करते। समझ में आया? तो वो बोलते हैं कि किसी और कंट्री में आप ये दोनों ऑब्लिगेशन फुलफिल कर सकते हो, दोनों कर्तव्य फुलफिल कर सकते हो, बट यहाँ नहीं कर सकते। उसके बाद यहाँ से भी क्वेश्चन आता है, आगे मंडेला बताते हैं कि जब वो बच्चे थे ना, तब उनके लिए फ्रीडम क्या था, खेतों में खेल लो, है ना, स्विम कर लो, भाग लो। कहते तब मुझे नहीं पता था कि ये सब क्या चल रहा है देश में, बट जब मैं बड़ा हुआ, धीरे धीरे मुझे रियलाइज हुआ कि ना केवल मेरा बट मेरे जैसे दिखने वाले सारे लोगों का ही फ्रीडम इन्होंने ले लिया है। So Mandela realise that Not only was he deprived but his brothers and sisters was also deprived. यानी कि जितने भी लोग काले दिख रहे हैं उन सबके साथ बहुत गंदा बर्ताव हो रहा है। इसीलिए बच्चों उन्होंने ज्वाइन किया अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस। यानी कि फिर जो उनकी आज़ादी की भूख थी ना, वो केवल अपने लिए नहीं, अपने देश के लोगों के लिए हो गई। ठीक है, so it was his desire, desire मतलब इच्छा, कि जो इनकी इच्छा थी ना फ्रीडम के लिए कि मुझे मेरे लोगों को आज़ाद कराना है, उन्हें उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट देनी है, ये इच्छा ने उन्हें ट्रांसफॉर्म कर दिया। बच्चों ये क्वेश्चन आ जाता है कि ऐसा क्या हुआ, नेल्सन मंडेला एक वीक आदमी से एक बोल्ड आदमी बन गए, एक लॉयर से जो कानून का you know पालन करता था उससे एक आउटलॉ बन गए, यानी कि एक विद्रोही बन गए। ऐसा क्या हुआ? तो आप लिखोगे भाई ऐसा उनकी इच्छा ने किया, इट वाज हिज डिजायर, उनकी इच्छा थी कि उनको आज़ादी चाहिए अपने देश के लोगों के लिए, उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट चाहिए। इस इच्छा के चलते ही उनमें हिम्मत आई और वो एक वीक आदमी से बोल्ड हो गए, वो लॉयर से आउटलॉ हो गए। यानी कि अब जब वो लड़ रहे हैं तो उन्हें पूरा जो सोसाइटी है वो क्या मान रहा है, विद्रोही मान रहा है, है ना, ये आप लिखोगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लाइन है that freedom is indivisible. Nelson Mandela ने बोला कि फ्रीडम को ना हम बांट नहीं सकते। इनडिविजिबल मतलब ये नहीं आधा किलो इसे दे दो, पाव किलो उसे दे दो, नहीं, फ्रीडम सबके लिए एक ही है, एक जैसा ही है। अब उन्हें पता था, क्या पता था बेटा उन्हें कि oppressed must be liberated. Oppressed मतलब जिस पे अत्याचार हो रहा है, अगर मेरे पे अत्याचार हो रहा है तो उन्हें पता था कि भाई मेरे को तो आजाद करवाने की जरूरत है ही, बट वो बोल रहे हैं जो मेरे पे अत्याचार कर रहा है उसको भी आजाद कराने की जरूरत है। क्यों? क्योंकि दोनों की ही इंसानियत चली गई है। मेरी तो उसने छीन ली मेरे पे अत्याचार कर करके, बट जो मेरे पे अत्याचार कर रहा है उसकी भी तो अंदर का इंसान मर चुका है, राइट। तो वो वही बोल रहे हैं कि ऑपरेस्ड एंड ऑपरेसर दोनों एक जैसे हैं। क्यों? They are robbed of their humanity, दोनों को ही फ्री कराने की जरूरत है। समझ में आया? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। यहाँ पे बच्चों चैप्टर खत्म होता है, पंद्रह मिनट में मैंने आपका चैप्टर खत्म कर दिया है। एंड I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आप ये कर लेते हो आपको एनसीईआरटी दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये कुछ इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैंने आपको अभी अभी बताया। अगर आपको एज you know short में और चाहिए हो तो ये मैंने लिख दिया है, ये सब मैंने आपको समझा दिया है, वही सारी चीजें मैंने यहाँ पर लिखी हुई हैं, अभी डिटेल में समझाया, ये मैंने पॉइंट्स में लिख दिया है। मैं साइड में खड़ी हूँ, आप लोग पॉज करके इसको पढ़ सकते हो। अगर कैरेक्टर स्केच आपको नेल्सन मंडेला का चाहिए तो वो भी मैंने यहाँ पर लिख दिया है, आप लोग वो भी पढ़ सकते हो। ठीक है, तो चैप्टर मैंने आपको समझा दिया है, कैरेक्टर स्केच मैंने आपको दे दिया, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको दे दिए। I hope this is clear, this chapter is clear. Thank you so much. Hi everyone, so this is your chapter number three from the diary of Anne Frank. ये जो चैप्टर है बच्चों ज़्यादा बड़ा नहीं है, बहुत ही आसान सा छोटा सा चैप्टर है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमें बोर्ड एग्जाम के पर्सपेक्टिव से ध्यान में रखनी है।
एन फ्रैंक हम सबको पता है कौन थी, राइट एक तेरह साल की बच्ची जिन्होंने वर्ल्ड WAR के दौरान डायरी लिखना शुरू करा था क्योंकि उनको लगता था कि उनका कोई भी सच्चा मित्र नहीं है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें वो अपना बोल सकती है, एक लविंग फैमिली भी है, बहन भी है, बट स्टिल उन्हें लगता था कि यार कोई ऐसा नहीं है जिस पे मैं कन्फाइड कर सकूँ, मैं ट्रस्ट कर सकूँ। जैसे अगर हमें लोनली फील होता है, अकेलापन फील होता है, हम में से बहुत सारे लोग इंक्लूडिंग मी, मेरा सॉल्यूशन है कि अपन लिखने लगते हैं, ठीक है। कुछ लोग अपनी फीलिंग्स लिखने लगते हैं डायरी के अंदर, तो कुछ लोग गाना बनाने लगते हैं, गाने लगते हैं। वैसे ही जैसे मैं, तुम लोगों को पता है, मैं पोइट्री लिखने लगती हूँ। तो सबका बच्चों अलग अलग तरीका होता है चीज़ों से डील करने का। वैसे ही एन फ्रैंक ने भी डायरी लिखना शुरू करा और बताती हैं वो कि किस तरीके से एक डायरी लिखना उनके लिए बहुत ही स्ट्रेंज एक्सपीरियंस था, बहुत ही अजीब एक्सपीरियंस था। तो शुरू करते हैं। चैप्टर की शुरुआत होती है, डायरी डायरी लिखती हैं एन फ्रैंक। स्टार्टिंग में बताती हैं कि डायरी लिखना एक बहुत ही स्ट्रेंज, स्ट्रेंज मतलब एक अजीब सा अनुभव था मेरे लिए। एन फ्रैंक को लगता है that writing a diary is a strange experience for her. क्यों लगता है ऐसा? बहुत बार बोर्ड की परीक्षा में क्वेश्चन आ जाता है कि एन फ्रैंक को ऐसा क्यों लगता है। ऐसा इसलिए लगता है बच्चों because she has never written anything like this before. उन्होंने कभी भी पहले डायरी नहीं लिखी। अब अगर हमने कभी भी कोई काम पहले नहीं करा है और हम उसको पहली बार कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि हमें भी उन्हें थोड़ा सा वियर्ड, थोड़ा सा अजीब लग सकता है। तो वैसे ही क्योंकि उन्होंने कभी पहले डायरी नहीं लिखा, एंड दूसरी चीज उन्हें लगता था that no one else except her will be interested in the musings of a thirteen year old school girl. Musings क्या होती हैं बच्चों? विचार, थॉट्स। उन्हें लगता था कि उन्हें छोड़कर कौन ही पढ़ेगा ये डायरी, तेरह साल की बच्ची की डायरी पढ़ने में कौन इंटरेस्ट दिखाएगा, किसको रुचि होगी। तो अगर बच्चों कभी भी बोर्ड के परीक्षा में क्वेश्चन आ जाए, आपसे पूछे कि भाई डायरी लिखना एन फ्रैंक के लिए इतना अजीब अनुभव क्यों था, स्ट्रेंज एक्सपीरियंस क्यों था, आप ये वाली लाइंस लिखेंगे that she has never written anything before and she felt that no one else except her will be interested in the musings of a thirteen year old school girl. ठीक है, फिर वो बोलती है कि मुझे क्या करना है, मुझे तो डायरी मेरे लिए लिखनी है। तो she writes it for herself, she wants to get all kind of things off her chest. क्यों लिखना डायरी शुरू करा कि जितनी भी चीजें अंदर भरी हुई हैं वो एक बारी उन्हें निकालनी है, है ना, बतानी है किसी को। अब डायरी लिखने के दौरान ही वो ये बताती हैं कि paper has more patience than people. ये बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है आपके चैप्टर की और बहुत बार क्वेश्चन आ जाता है। क्वेश्चन क्या आता है, एज इट इज लाइन लिख कर दे देंगे और आगे बोलेंगे इसे एक्सप्लेन करो कि एन फ्रैंक को ऐसा क्यों लगता है कि एक कागज का जो टुकड़ा होता है वो एक इंसान से ज्यादा बेहतर है, उसमें ज्यादा पेशेंस होते हैं, ज्यादा धैर्य होता है। क्यों?
आप बोलोगे Anne feels that paper has more patience क्योंकि there was a time when she was little depressed and sat at home. एक दिन की बात है, उनका मूड ऐसी बहुत खराब था बिना वजह के और वो घर पे बैठी हुई थी, डिसाइड कर रही थी कि बाहर जाना चाहिए या अंदर रहना चाहिए। And she doesn't want anyone else except her to read her stiff backed notebook. और वो डिसाइड कर रही होती है कि मैं you know मेरी डायरी लिखूंगी। स्टिफ बैक मतलब वो जो डायरी का कवर होता है बहुत हार्ड होता है, इसलिए बोला गया कि मैं अपनी डायरी किसी को भी पढ़ने नहीं दूंगी जब तक मुझे एक रियल फ्रेंड नहीं मिलता। She keeps the diary as she doesn't have a friend. ठीक है, वो उन्होंने डायरी क्यों रखी? अपने फ्रेंड के तौर पर। And paper has more patience than people क्यों बोला? क्योंकि जो लोग होते हैं बच्चों वो इरिटेट हो जाते हैं, है ना। और अगर उनका मूड ठीक है वो आपकी सुन लेंगे, अगर उनका मूड ठीक नहीं है वो आपकी नहीं सुनेंगे। लोगों का कुछ भरोसा नहीं है, आप बोलोगे उसे मत बताना, वो जाके बताएंगे। राइट और रॉन्ग हमें नहीं पता कौन कब हमारा विश्वास तोड़ दे, हमें नहीं पता कौन हमारे बारे में क्या सोच रहा है, कौन हमें जज कर रहा है नहीं कर रहा। बट वो बोलती है एक डायरी, एक कागज ऐसी चीज है जो कभी भी अपना पेशेंस नहीं खोता। आप जब चाहो जितना चाहो उसे बता सकते हो, इसलिए वो बोलती है that paper has more patience than people. इतना समझ में आया? अब क्या होता है बच्चों, डायरी शुरू करने से पहले वो सोचती है कि यार थोड़ा अपनी फैमिली के बारे में बता देती हूँ, क्योंकि अगर मैं सीधा डायरी लिखने बैठ जाऊंगी तो किसी को कुछ समझ ही नहीं आएगा मैं कौन हूँ, कहाँ से हूँ, मेरी फैमिली में कौन है। सो एन बताती हैं that there are about thirty people whom she can call friends. वो बोलती है लमसम ऐसे तीस लोग हैं जिन्हें मैं जानती हूँ, जिन्हें मैं अपना दोस्त बोल सकती हूँ। मेरे पास एक फैमिली है, लविंग आंट्स हैं और एक अच्छा खासा भरा परिवार है। ठीक है, मेरी एक सोलह साल की बहन भी है, बट स्टिल मुझे बहुत अकेला फील होता है। तीस लोग हैं जिन्हें मैं दोस्त बोल सकती हूँ, ऐसा नहीं कि मैं अकेली हूँ, बट मुझे वो वो अकेलापन फील होता है, मैं किसी में कन्फाइड नहीं कर पाती। अकेलापन क्यों लगता है? क्योंकि मैं सिर्फ उनसे साधारण बातों पे ही बात कर पाती हूँ, मैं कभी भी अपने दिल नहीं खोल पाती या दिल की बात उनसे नहीं कर पाती। They are not able to come closer, हमारा कोई बॉन्ड स्ट्रांग नहीं हो रहा है। They can't confide in each other, confide मतलब भरोसा, ट्रस्ट, एक दूसरे पे भरोसा नहीं कर पाते। Maybe it is her own fault, वो खुद पे ही दोष लेती है, बोलती शायद मैं इंट्रोवर्ट हूँ, यानी कि मैं ज्यादा घुल मिल नहीं पाती हूँ, मेरा ही दोष है, मैं अपना ही दोष मानती हूँ। बट यही वजह है कि मैंने डायरी शुरू करा। वो चाहती है कि डायरी उसकी फ्रेंड बने, बेस्ट फ्रेंड बने, और उन्होंने अपनी डायरी को एक नाम दिया। वो नाम क्या था बच्चों? नाम था किटी। ठीक है, नाम क्या था? किटी। अब वो बताती हैं कि उनके जो पापा हैं, he is the most adorable father. उनके जो पापा हैं वो बोलती है दुनिया के सबसे प्यारे पापा मेरे पास है। उन्होंने मेरी मम्मी से शादी करी जब वो छत्तीस साल के थे और मेरी मम्मी पच्चीस साल की थी। वो ये बताती है कि मेरी जो बहन है मार्गरेट, उसका उन्नीस सौ छब्बीस में जन्म हुआ, जबकि मेरा जन्म उन्नीस सौ उनतीस में हुआ, यानी कि उनकी बहन उनसे तीन साल बड़ी है। फिर वो उसके बाद हॉलैंड चले गए नाइनटीन थर्टी थ्री में, उन्होंने अपनी एजुकेशन ली वहां पर। नाइनटीन फोर्टी टू में उनकी ग्रैंड माँ की डेथ हो गई। एंड एन ने डायरी लिखना कब स्टार्ट किया? ट्वेंटी जून नाइनटीन फोर्टी टू।
तो ये वाले पैराग्राफ में इंपॉर्टेंट चीजें हैं उनकी फैमिली से रिलेटेड कि उनकी मम्मी पापा हैं, मार्गेट है जो तीन साल बड़ी है, पहले वो अपनी ग्रैंड मदर के साथ रहते थे, फिर वो लोग हॉलैंड शिफ्ट हो गए 1933 में, जहाँ पर उन्हें अपनी एजुकेशन मिली। 1942 में उनकी ग्रैंड माँ की डेथ हो गई, वो अपनी ग्रैंड माँ से बहुत ज़्यादा क्लोज थी एंड उन्होंने 12 जून 1942, ये डेट याद, ओ सॉरी ट्वेंटी जून 1942 को डायरी लिखना शुरू करा। ठीक है, 12 जून मैंने इसको देख के बोल दिया, क्लियर। अब देखो, अब वो एक बार की बात बताती है, बोलती है वैसे तो मेरे सारे ही टीचर्स से अच्छे रिलेशन है, सबसे मेरी अच्छे से बनती है। एक बार की बात वो बताती है, the entire class is shaking with fear, पूरी क्लास डर के मारे कप कप आ रही थी। और ऐसा बच्चों दो ही केस में होता है, एक जब पेपर होता है, दूसरा जब रिजल्ट आने वाला होता है। तो इनके साथ भी ये था, रिजल्ट का दिन था, टीचर्स बताने वाले थे कि कौन सा बच्चा अगली क्लास में जाएगा, कौन सा फेल हो गया है। तो भाई सारे बच्चे बिल्कुल कप कपी छुट रही थी, वो लोग शर्त लगा रहे थे कि तू जीत, तू पास होगा, तू फेल होगा, वो पास होगा, वो फेल होगा, एक दूसरे को हौसला दे रहे थे कि भाई डर मत, जैसे हम लोग करते हैं। So the teachers will decide in the next meeting who will move up and who will be kept back. She realizes that at least there are about quarter of students who are totally worthless and should be kept back. Worthless मतलब जो कुछ नहीं करते। बोलती है आधे से ज्यादा क्लास में ऐसे बच्चे जो पढ़ते लिखते नहीं है, कुछ नहीं करते, उन्हें फेल ही होना चाहिए। बट वो बोलती है कि जो टीचर्स है ना वो अनप्रिडिक्टेबल हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है चैप्टर की। Teachers are the most unpredictable creatures. Predict मतलब आप अनुमान ही ना लगा पाओ कि टीचर क्या कर दे, कब एक नंबर से पास कर दे, कब एक नंबर से फेल कर दे, अपने को नहीं पता। तो इसलिए वो बोलती है कि बहुत डिफिकल्ट है प्रिडिक्ट करना कि टीचर्स क्या डिसीजन लेंगे। वो बोलती है कि मैं मेरे और मेरी जो फ्रेंड्स हैं उनके लिए इतना ज्यादा चिंतित नहीं हूँ, ठीक है, बस मेरा एक ही सब्जेक्ट है जिसमें मुझे बहुत डर लग रहा है, वो सब्जेक्ट है maths. She has a good relation with her teachers, उनके सारे टीचर्स के साथ अच्छे रिलेशन थे, केवल मैथ्स वाले टीचर को छोड़ के। मैथ्स वाले टीचर का नाम था बच्चों मिस्टर कीजिंग, और मिस्टर कीजिंग जो थे वो एक ओल्ड फैशन पुराने जमाने के टीचर थे, ठीक है, ज्यादा ही हा हुआ नहीं करते थे बच्चों के साथ। एंड वो बहुत एनॉय रहते थे, बहुत ज्यादा परेशान रहते थे एन फ्रैंक से। क्यों? क्योंकि वो बहुत बातूनी थी, बहुत ज्यादा टॉकेटिव थी। तो अब भाई क्या किया जाए? तो मिस्टर कीजिंग ने बच्चों क्या करा, मिस्टर कीजिंग ने उसको as a punishment extra homework दिया कि तुम एक चैटर बॉक्स पे ऐसे लिख कर लाओगी। अब बेटा ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, तीन बारी वो उसको पनिशमेंट देंगे। पहली बार में उन्होंने बोला चैटर बॉक्स, चैटर बॉक्स मतलब जो बक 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 करता रहता है उस पर तुम होमवर्क लिखोगे। अब एन फ्रैंक बोलती है कि मुझे जस्ट पेजेस भरने के लिए वो होमवर्क नहीं करना था कि मैं बड़ा बड़ा लिख दूँ गैप छोड़ छोड़ के, कुछ बच्चे करते हैं ना पेज भर जाए तो बड़ा बड़ा लिखते हैं। बोलती है नहीं, मुझे एक अच्छा एस्से लिख कर देना था जिससे कि मैं अपनी जो बात है वो रख सकूँ आगे।
ठीक है, तो एन फ्रैंक ने तीन पेजेस लिखे, उसमें उस एस्से में क्या लिखा, उस एस्से में बच्चों इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। उन्होंने बोला कि बातें करना तो एक स्टूडेंट का ट्रेट है, एक स्टूडेंट के अंदर होता है, एक हैबिट है, कैरेक्टरिस्टिक है, है ना, आप उसे कैसे चेंज करोगे। बोलती है देखो मैं कोशिश कर सकती हूँ कि मैं उसे अंडर कंट्रोल रखूं, बातें करने कम करूं, बट वो बोलती है मैं कभी भी इस, इसको अपने अंदर से निकाल कर फेंक नहीं सकती इस हैबिट को। क्यों? क्योंकि ये इनहेरिटेड ट्रेट है। इनहेरिटेड मतलब मुझ में मेरी माँ से आया है, मेरी माँ में मेरी नानी से आया है, ये खानदानी है, मैं नहीं कर सकती चेंज। ठीक है, तो उसने ये बोला। Her mother also talked as much as she does, it is an inherited trait. Mister Keesing has a good laugh at her argument. Mister Keesing को बहुत हंसी आई पढ़कर। अब आगे क्या हुआ, दोबारा उसकी बातें कम नहीं हुई, तो एक और बार उसको ऐसे दिया गया एन इनकॉरिजेबल चैटर बॉक्स। इनकॉरिजेबल क्या होता है, जो इसे बोलते रहो बोलते रहो ढीठ की तरह, वो बात ही ना माने। दोबारा ऐसे दिया, दोबारा लिख लाई। फाइनली बच्चों जब मिस्टर कीजिंग इरिटेट हो गए तो उसको ऐसे दिया quack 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 said mistress chatterbox. ये टॉपिक है, है ना, एक तरीके से बोला कि क्योंकि तू भी क्वैक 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 करती रहती है तो अब तू इस पे ऐसे लिख कर ला। अब एन फ्रैंक ने बोला यार कुछ तो अपने को दिमाग लगाना पड़ेगा, ये ऐसे तो मानेंगे नहीं, कुछ अच्छा लिखना पड़ेगा। तो इनकी एक फ्रेंड थी सेन, उसने बोला, वो पोइट्री में बहुत अच्छी थी, है ना, कविताएं बहुत अच्छी लिखती थी। उसने बोला मैं तेरी मदद करूंगी। ठीक है, अब क्या होता है बच्चों, बच्चे बहुत हंसे जब उसको इस एस्से पे दिया कि क्वैक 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 करती हो, इसी पर लिख कर आओ, बच्चे बहुत हंसे। उसकी फ्रेंड थी, उसने बोला मैं तेरी मदद करूंगी। अब एन फ्रैंक ने डिसाइड कर लिया कि मैं मिस्टर कीजिंग को सबक सिखा के रहूंगी। ठीक है, उसने इस बार ऐसे को कविता के फॉर्म में लिखा, एक कविता के फॉर्म में बताया, जिसमें उसने बोला, बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना। क्या बोला उसने, a mother duck and a father swan, के एक मम्मी डक थी, पापा स्वैन थे, उनके तीन बच्चे थे, तीन बेबी डकलिंग्स थे। बोलती है उसके पापा ने उन्हें मार दिया। क्यों मारा? क्योंकि वो क्वैक क्वैक बहुत करते थे। समझ में आया क्या बोल रही है कि भाई अब डक के बच्चे हैं, क्वैक क्वैक ही तो करेंगे, अब अगर कुत्ता पैदा हुआ है तो भौंकेगा ही तो, भौवा ही तो करेगा, आप उसको मार थोड़ी दोगे। वैसे ही हम बच्चे हैं तो बच्चे बात ही तो करेंगे। वो ये समझाना चाहती थी कि ये बच्चों की एक, एक कला है, बच्चे बात नहीं करेंगे तो कौन करेगा। तो मिस्टर कीजिंग को वो चीज़ समझ में आई, वो गलत तरीके से नहीं लेके गए, सही तरीके से लेकर गए उसकी पोम और उसके मैसेज को, और उन्होंने बाकी क्लासेस में भी ये पोम सिखाई। और तब से बच्चों उसे अलाउ कर दिया कि ठीक है मेरी माँ तू कर ले बात, और उसे कोई भी एक्स्ट्रा होमवर्क नहीं दिया गया। ठीक है, सो आई होप आपको ये चैप्टर भी बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। I will see you in the next chapter. Thank you.
Hi guys, so this is your chapter number four, glimpses of India. अब यार ग्लिम्पसेस ऑफ INDIA में हम लोगों को पता है बच्चों तीन पार्ट्स हैं, है ना। इस चैप्टर के अंदर ही आपके तीन पार्ट्स हैं जिसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। सो, बच्चों फर्स्ट पार्ट से शुरू करते हैं। फर्स्ट पार्ट के बारे में बात हो रही है बेकर्स की, जो लोग you know breads वगैरह से रिलेटेड चीजें बनाते हैं, ब्रेड्स बनाते हैं। सो, लेसन शुरू होता है बच्चों जिसमें नरेटर बताते हैं कि कैसे उनके जो एल्डर्स हैं, नरेटर के जो एल्डर हैं, जो बड़े लोग हैं, वो अक्सर याद करते हैं अपने पूर्वजों को, अपने उन टाइम को जब गोवा के ऊपर पोर्चुगीज का रूल था। ठीक है, समझ में आए? वो बात करते हैं about the importance of bakers is still maintained in their village. Goa के गाँव में ना बच्चों, जो गोवा एक जगह है जैसे कि आप सबको पता है, वहाँ पर बेकर्स को बहुत ज्यादा महत्व दिया जाता है। बेकर्स वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। पोर्चुगीज आए थे अपने साथ, ये लेकर आए थे, एंड जब वो चले गए हैं उसके बावजूद जो वहाँ पे प्रोफेशन है ना बेकर्स का, वो बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। बेकर्स को पेडर्स भी बोला जाता है गोवा के अंदर। ठीक है, the mixers, the moulders and their time tested furnace continue to serve the people of Goa. यहाँ पर क्या बोला गया है, जो लोग मिक्स करते हैं, जो लोग मोल्ड करते हैं, आटा वगैरह सब you know गूंदते हैं, और जो फर्नेस है, जो भट्टियाँ हैं, कहने का क्या मतलब है कि ये जो बेकिंग वाला प्रोफेशन है, बेकर्स आज तक गोवा के लोगों को सर्व कर रहे हैं। It is possible that the original ones may not exist, but their profession is being continued by their sons. Obvious सी बात है यार, हर कोई जिंदा तो रहेगा नहीं, राइट? बट ये जो फेमस प्रोफेशन है बेकर्स, है ना, कि ब्रेड बेचने का, वहाँ पे ब्रेड से रिलेटेड चीजें बेचने का, वहाँ पे ब्रेड बच्चों बहुत महत्वपूर्ण है गोवा में, बहुत जरूरी है। तो बोला गया है कि भले ही जो ओरिजिनल बेकर्स थे वो नहीं है, बट उनके जो, आ, बेटे हैं, फिर आगे पोते हैं, वो उस प्रोफेशन को अभी भी कैरी आउट कर रहे हैं। आगे बच्चों नरेटर बताते हैं कि पहले जब बेकर आता था ना, तो वो एक बैम्बू स्टिक लेकर आता था, जैसे बचपन में हमारे यहाँ पर वो आते थे ना बुढ़िया के बाल बेचने, राइट, वैसे बेकर आता था, एकदम उसके स्टिक के ऊपर एक you know एक थर्ड ऐसे ऐसे वो मारता था तो एक साउंड क्रिएट होता था। तो वो बोलता है अभी भी आप कुछ गाँव हैं ऐसे गोवा के जहाँ पर आप स्टिल वो जो थर्ड है, वो बैम्बू स्टिक है, वो सुन सकते हो, यानी कि अभी भी कुछ बेकर्स वहाँ पे ऐसे आते हैं। सेम जिंगलिंग साउंड आपको सुनाई देगा। नरेटर बताते हैं बचपन में जब ऐसे साउंड आता था, हमें पता चल जाता था बेकर आ गया है, हम लोग उठ जाते थे। ठीक है, हमारे सारे फ्रेंड्स के लिए ये एज एन अलार्म होता था, हम लोग उठ जाते थे और बिना ब्रश करे या बिना अपने मुँह को धोए हम लोग सीधा बाहर चले जाते थे। ठीक है, सीधा बेकर के पास चले जाते थे। वो बोलते हैं हम ब्रेड लेने नहीं जाते थे, ब्रेड तो जो मेड सर्वेंट है वो कलेक्ट करता था, जो घर का एक मेल सर्वेंट होता है वो कलेक्ट करता था। जबकि बच्चों को सबसे ज्यादा क्या पसंद था बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना, बच्चों को पसंद थी ब्रेड बैंगल्स। जैसे डोनट होता है, डोनट खाया आप लोगों ने, ऐसे गोल से शेप का होता है। तो ऐसी शेप का एक ब्रेड बैंगल्स बोलते हैं, ब्रेड का ही बनता है, वो बच्चों को बहुत पसंद था। तो बच्चे इसलिए भागते थे कि बेकर आ गया है, वो हमें ब्रेड बैंगल्स देगा। आगे वो बताते हैं कि जो बेकरी प्रोडक्ट्स हैं उनकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है बच्चों, जो भी गोवा के जितने भी कल्चर हैं, ट्रेडिशंस हैं, परंपराएं हैं, ठीक है, और फेस्टिवल्स हैं, उसमें ये जो बेकरी प्रोडक्ट्स है ना, इसकी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण जगह है। बोल और sweet bread is a part of marriage gift. जब भी वहां पर कोई शादी होती है तो वो मीनिंगलेस मानी जाती है, उसका कोई मायने नहीं होता अगर आप गिफ्ट में बोल नहीं दे रहे हो। बोल क्या होता है? एक स्वीट ब्रेड होता है। केक्स एंड बॉलिनाज खाए जाते हैं हर फेस्टिवल पे, चाहे वो क्रिसमस हो। यहाँ तक कि अगर घर में इंगेजमेंट है तो जो बेटी की मम्मी है वो क्या बनाएगी? सैंडविचेस बनाएगी। ऐसे वहां पर you know traditions हैं, ठीक है। जैसे अगर यहाँ पर आप हमारे यहाँ पे लगाओ तो दिवाली पे मिठाई आती है, राइट, ट्रेडिशन है ही है। गणपति जी को मोदक चढ़ता है, ट्रेडिशन है। वैसे ही गोवा में भी ब्रेड के बिना बताया जा रहा है कि कोई भी फेस्टिवल, कोई भी शादी इनकम्प्लीट है। पहले जो बेकर थे वो एक यूनिक ड्रेस पहनते थे बच्चों, जिन्हें हम लोग बोलते थे कबाई, ठीक है। But during the narrator childhood days, but जब नरेटर थोड़ा सा बड़ा हुआ उन दिनों में जो बेकर्स है वो शर्ट पहनते थे और ट्राउजर पहनते थे। ट्राउजर उनके जो घुटने हैं वहां से थोड़े से ऊपर होते थे, ठीक है, यानी कि कैपरी टाइप मान लो आप, कैपरी टाइप के वो कपड़े पहना करते थे। और बच्चों ये ना पहले इनका खाता चलता था, जैसे वो दुकानें होती है ना, भैया खाते में लिख लेना, तो वो रजिस्टर में लिखता है। तो पहले बेकर्स का खाता चलता था और वो रजिस्टर में नहीं, पेंसिल से दीवारों पे हिसाब लिखा करते थे। बहुत अमीर होते थे क्योंकि इनकी जरूरत पड़ती ही पड़ती थी, ठीक है। तो ये लोग अपने बिल्स को at the end of the every month बच्चों कलेक्ट किया करते थे। Bakery has continued to be a profitable profession. बच्चों बहुत प्रॉफिट वाला प्रोफेशन था ये, बहुत प्रॉफिट होता था, बहुत पैसे आते थे। इनकी फैमिलीज हमेशा खुश रहती थी, यहाँ तक कि नौकर तक खुश रहते थे, कभी भी इन्हें भूखे पेट नहीं सोना पड़ता था। समझ में आया? तो ये फर्स्ट पार्ट की इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको याद रखनी है। सेकंड पार्ट है बच्चों इस चैप्टर का कूर्ग। कूर्ग में क्या बताया गया है देखो, ब्यूटीफुली बताया गया है स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका के बारे में। अगर आप कभी घूमने जाएंगे आपको पता चलेगा बहुत ही खूबसूरत जगह है। कर्नाटका की सबसे छोटी डिस्ट्रिक्ट है कूर्ग। यहाँ के लोगों के बारे में और यहाँ की जगह के बारे में बात किया गया है। बोला गया है ये जो जगह है ना बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही खूबसूरत बच्चों इसका वेदर रहता है पूरे साल, और मानसून में यहाँ पर बहुत बारिश पड़ती है। यहाँ के जो लोग हैं बच्चों उन्हें बहुत ज्यादा ब्रेव, बहुत ज्यादा बहादुर माना जाता है, तभी यहाँ के लोगों को बिना लाइसेंस के गन तक रखना अलाउड है।
कॉफ़ी यहाँ पे मेन क्रॉप है, कॉफ़ी बहुत ज़्यादा उगाई जाती है, बहुत सारे एनिमल्स आपको इस रीजन में देखने मिलेंगे। और ये जो पूरा का पूरा रीजन है बच्चों, ये सराउंड हो रखा है ब्रह्मागिरी हिल्स से। याद रखना कौन सी हिल्स, ब्रह्मागिरी हिल्स से। और यहाँ पे आपको तिब्बतियन सेटलमेंट्स भी मिल जाएंगे, मॉन्क्स वगैरह भी देखने मिल जाएंगे। सो, यहाँ पे जो हमारे राइटर हैं बच्चों, डिस्क्राइब करते हैं हिल स्टेशन ऑफ कूर्ग, जो कि कहाँ पर लोकेटेड है, वेस्टर्न घाट्स में, in the state of Karnataka. ये आपको बैंगलोर और मैंगलोर के बीच में पड़ेगा। स्यूटेबल टाइम कूर्ग का है सितंबर से मार्च तक का। यहाँ पे जो प्लेस, अ, कूर्ग है बच्चों, वो बहुत ज्यादा फेमस है अपनी कॉफी प्लांटेशंस के लिए, मैं आपको बता चुकी हूँ। और यहाँ पे बहुत सारे रेन फॉरेस्ट हैं। कूर्ग के जितने भी लोग हैं उन्हें ब्रेव वॉरियर्स बोला जाता है और उन्हें बिना लाइसेंस के भी गन रखना अलाउड है, क्योंकि पता है कि ये एक ट्रस्टवर्दी इंसान है। यहाँ की जो वुमेन होती हैं वो बहुत ही प्रिटी होती हैं। कूर्ग को बच्चों कोडावू भी बोलते हैं और यहाँ के लोगों को कडावूज भी बोलते हैं। ठीक है, ये लोग होते तो हिंदू ही हैं, बट इनके जो कस्टम्स हैं वो डिफर करते हैं ओरिजिनल हिंदूज। ओरिजिनल मतलब जो मेन स्ट्रीम हिंदूज होते हैं उनके परंपराओं से थोड़े अलग हटके इनकी परंपराएं होती हैं, बट ये कहते हैं अपने आप को हिंदू ही हैं। ठीक है, ये लोग अपनी ही कम्युनिटी में शादी करते हैं और बोला जाता है कि ये जो कडावूज है ना, नहीं तो ये ग्रीक और नहीं तो अरेबिक जैसन से बिलोंग करते हैं। ठीक है, अब ग्रीक से क्यों बोला जाता है कि भाई इनके जो पूर्वज थे वो ग्रीक से थे, ऐसा क्यों बोला जाता है? क्योंकि कुछ लोग थे बच्चों अलेक्जेंडर आर्मी के जो यहीं पे सेटल हो गए थे, उन्हें वापस जाना सेंसलेस लगा तो वो यहीं पे सेटल हो गए, उन्होंने लोकल लोगों से शादी कर ली, ठीक है, एंड फिर उनकी फैमिली आगे बढ़ती गई। एंड प्लस यहाँ पर जो एथनिक ड्रेस है कोडावूज की वो है कूपिया। जैसे यहाँ पर आप एक फोटो देख सकते हो, ये इस ड्रेस को हम लोग बोलते हैं कूपिया, ये वहाँ की एथनिक ड्रेस है। एंड सिमिलर ड्रेस आप देखोगे कि अरब में भी पहनते हैं जिसे बोलते हैं कुफिया। इसलिए बोला जाता है कि शायद इनके जो पूर्वज थे, जो एंसेस्टर्स थे, वो शायद अरब से थे। ठीक है, याद रखना, कूपिया कोडावुस का है और कुफिया अरब्स का है, सिमिलर सी ड्रेस है। यहाँ की बच्चों जो नदी है वो है कावेरी। कावेरी में आपको एक विशाल मछली महासीर भी देखने मिल जाएगी और बहुत सारे एनिमल्स और बर्ड्स भी आपको यहाँ पर देखने मिल जाएंगे। यहाँ का जो एटमॉस्फेयर, जो वातावरण होता है बच्चों, बहुत ज्यादा सीरीन यानी कि काम होता है, बहुत रिलैक्सिंग होता है। आप यहाँ पे बहुत सारी एडवेंचरस स्पोर्ट्स भी इंजॉय कर सकते हो अगर आप जा रहे हो। आप ट्रैकिंग भी कर सकते हो। ट्रैकिंग के द्वारा आपको तरीके तरीके के जो जानवर है वो यहाँ पर देखने मिल जाएंगे। यहाँ पर जो कुछ फेमस जगह है जो आप विजिट कर सकते हो वो है बच्चों ब्रह्मागिरी हिल्स, ठीक है, Nisargadhama island and Bylakuppe Tibetan settlement. Coorg gives visitor a feel of India's diverse culture. Basically इस पार्ट में बताया गया है कूर्ग के बारे में कि कूर्ग एज अ डिस्ट्रिक्ट कैसा है।
समझ में आया कि यहाँ पर आपको वेरियस टाइप्स ऑफ जानवर मिलेंगे, वेरियस टाइप्स ऑफ एक्टिविटीज आप कर सकते हो। दूसरी चीज जो आपको याद रखनी है कि यहाँ के लोगों की जो ड्रेस है वो कूपिया है, जो कि अरब के लोगों से मिलती है, कूफिया से, इसलिए बोला जाता है कि शायद इनके जो एंसेस्टर्स थे वो शायद अरब से भी थे। यहाँ के जो लोग हैं वो बहुत ज्यादा ब्रेव होते हैं, इसलिए उन्हें परमिशन दे रखी है कि भाई तुम लोग गन भी रख सकते हो, ठीक है, बिना लाइसेंस के गन रखने की परमिशन दी है। ये लोग बहुत वेलकमिंग है, अगर आप जाओगे आपका वेलकम करेंगे। साथ ही साथ ये लोग आपको स्टोरीज सुनाएंगे अपनी ब्रेवरी की, कि कैसे इनके जो यहाँ के लोग हैं इंडियन आर्मी में हैं, ठीक है, कैसे उनकी ब्रेवरी की जो स्टोरीज हैं वो आपको नरेट करेंगे। तो यही सारी चीजें बच्चों इस पार्ट में बताई गई हैं। जो थर्ड पार्ट है वो है आपका टी फ्रॉम असम। ये जो चैप्टर है यानी कि ये जो पार्ट है ये दो फ्रेंड्स के बारे में है, प्रांजल एंड राजवीर। प्रांजल और राजवीर दोनों ही अपनी समर वेकेशन उनकी पड़ गई है और वो लोग प्रांजल के होम टाउन असम जा रहे हैं। तो अब भाई प्रांजल तो असम से ही बिलोंग करता है, है ना, तो उसे इतनी एक्साइटमेंट नहीं है जाने की, बट जो राजवीर है बच्चों उसे बहुत एक्साइटमेंट है क्योंकि वो पहली बार असम जा रहा है, ठीक है। और असम को आपको पता है कि टी कंट्री बोला जाता है क्योंकि वहां पर largest concentration of tea plantations है। अब उनकी जर्नी में बच्चों बहुत सारे लेजेंड्स यानी कि कहानियां, बहुत सारे स्टोरीज की वो बात करते हैं कि भाई आखिर चाय की ये जो डिस्कवरी है ये हुई कैसी। वो चाय जिसे हम लोग अमृत की तरह पीते हैं, है ना, अरे चाय ले आ, चाय ले आ, ये भी आ गया फिर से चाय ले आ, तो इसकी डिस्कवरी एक्चुअल में हुई कैसे ये पता चलता है। सो ये पूरी की पूरी स्टोरी बच्चों चाय की हिस्ट्री पे रिवॉल्व करती है। शुरू होता है सीन जहां पर दो फ्रेंड्स हैं, प्रांजल और राजवीर। ये लोग ट्रेन में बैठे हुए हैं, असम जा रहे हैं प्रांजल के होम टाउन। तभी एक चाय वाला आता है और बोलता है कि चाय चाहिए, तो पूरे ही कंपार्टमेंट, पूरे ट्रेन के डब्बे में जितने लोग होते हैं ऑलमोस्ट सभी लोग चाय लेते हैं, ये लोग भी ले लेते हैं। अब इधर से बच्चों इनकी जर्नी शुरू होती है और प्रांजल अपनी डिटेक्टिव बुक पढ़ना शुरू कर देता है क्योंकि उसे कोई इतनी एक्साइटमेंट नहीं होती बाहर देखने की, वो उसने बहुत बार देख रखा है बाहर, उसे पता है रास्ते में क्या क्या आएगा, वो अपनी डिटेक्टिव बुक पढ़ने लगता है। बट राजवीर डिसाइड करता है कि उसे तो बाहर की ब्यूटी इंजॉय करनी है। अब बाहर जब वो देखता है बच्चों तो वो देखता है इतनी बड़ी बड़ी फील्ड्स है, है ना, इस तरीके से इतनी ग्रीनरी ही ग्रीनरी है, लोग जो है वो टी की लीव्स को इकट्ठा कर रहे हैं। तो राजवीर बहुत एक्साइटेड हो जाता है बच्चों इतनी बड़ी बड़ी टी प्लांटेशंस देख के, बट प्रांजल को वो एक्साइटमेंट फील नहीं होता क्योंकि born and brought up in Assam ही है। अब क्योंकि वो फर्स्ट टाइम जा रहा होता है तो राजवीर ने बच्चों बहुत सारी स्टडी, बहुत सारा असम के बारे में वो पढ़ के जा रहा होता है, बहुत सारी बातें वो चाय के बारे में पढ़ के जा रहा होता है कि चाय कैसे डिस्कवर हुई। और वो राजवीर को बताता है कि चाय की डिस्कवरी 2700 बीसी से भी पहले की है, यानी कि वो बोलता है कि जो मैंने पढ़ा है उसके अनुसार चाय को पहली बार चाइना में पिया गया था और चाय जब यूरोप पहुंची तो तब सिक्सटीन सेंचुरी था।
ठीक है, यानी कि सबसे पहले चाय का आविष्कार चाइना में हुआ, फिर यूरोप पहुँची इन द सिक्सटीन सेंचुरी, जहाँ पर उसको बच्चों दवाई की तरह मेडिसिनल प्रॉपर्टीज के लिए पिया जाता था, ना कि ऐसे अमृत की तरह जैसे हम आज पीते हैं, चाय दो चाय दो चाय दो। तो उसे पिया जाता था बच्चों दवाई की तरह। There are numerous stories as to how it was discovered. अब ये भी बताता है वो कि भाई बहुत सारी स्टोरीज हैं कि कैसे ये चाय डिस्कवर हुई। एक चाइनीज एम्परर के बारे में है और एक है बुद्धिस्ट मॉन्क के बारे में। चाइनीज एम्परर के बारे में क्या स्टोरी है कि ये जब भी चाय पी, जब भी सॉरी पानी पीता था ना, तो उसे उबाल के पीता था। तो एक दिन इसका पानी उबल रहा था और उसमें कुछ पत्तियाँ, कुछ लीव्स गिर गई। जब उसने पिया तो इसे टेस्ट बहुत अच्छा लगा और वो लीव्स थी चाय की। ठीक है, तो इसको चाइनीज एम्परर को टेस्ट बहुत अच्छा लगा। बल्कि जो लेटर है, लेटर मतलब जिसकी बात बाद में हो रही है, जो बुद्धिस्ट मॉन्क था, इसे ना जब भी ये मेडिटेट करता था नींद आती थी, तो इसने अपने ये जो आईलिड्स होती है वो काट दी। अब जो इसने आईलिड्स काटी उसमें से कुछ टी के जो पौधे हैं वो उगे, बाहर आए, वो लीव्स बाहर आई। तो जब ये लीव्स उसने मिलाकर पी तो उसकी नींद गायब हो गई। तो ये इसलिए फेमस है कि भाई जो चाय है, जो इसकी पत्तियाँ हैं, इससे क्या होता है, नींद भाग जाती है, to get rid of sleep. तो ये दो कहानियाँ हैं बच्चों चाय के पीछे। अब जब उनका ये डिस्कशन हो रहा था तो वो फाइनली अपने स्टेशन पे पहुँच जाते हैं, जहाँ पर प्रांजल के जो माता पिता हैं वो ऑलरेडी उनका इंतजार कर रहे होते हैं। अब जब वो आते हैं दोनों बच्चे ट्रेन से बाहर, तो प्रांजल के पिता बोलते हैं कि चलो मैं तुम्हें अपने टी गार्डन्स दिखाने लेकर चलता हूँ। तो वो देकियाबाड़ी लेकर जाते हैं उन्हें टी गार्डन्स दिखाने के लिए। अब उनके रास्ते में वो एक कैटल ब्रिज पास करते हैं और वो थोड़ा रास्ता देते हैं। उनके साइड से एक ट्रक जाता है, उस ट्रक में बच्चों वो पूरा पूरा भर रखा होता है विद द टी लीव्स. तो राजवीर की पूरा ध्यान उसी पे चला जाता है और इतनी सारी टी लीव्स ट्रक में जा रही हैं। तो अब राजवीर बताता है कि सेकंड स्प्राउटिंग सीजन है, यानी कि सेकंड सीजन है जब टी लीव्स को तोड़ा जाता है। तो भाई राजवीर बहुत ज्यादा पढ़ाई करके आया होता है, तो प्रांजल के पापा बहुत इंप्रेस हो जाते हैं। वो बोलते हैं वाह राजवीर, तुम तो बहुत ज्यादा इसके बारे में रिसर्च करके आए हो। तो राजवीर बोलता है थैंक यू, और जब मैं यहाँ से जाऊंगा तो मैं क्या इंटेंड कर रहा हूँ, मेरे मन में क्या है कि मैं और बहुत सारी नई नई चीजें सीख कर जाऊंगा। ठीक है बच्चों, सो यहीं पे जो ये वाला हमारा चैप्टर है glimpses of India, I guess आपको समझ में आया होगा। ये शॉर्टेस्ट एक्सप्लेनेशन थी तीनों पार्ट्स की। I will see you in the next chapter. Hi guys, तो हम करने वाले हैं हमारा नेक्स्ट चैप्टर जिसका नाम है द नेकलेस। द नेकलेस जो चैप्टर है ना बच्चों, ये बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है। हमें जीवन की बहुत बड़ी सीख बताकर जाता है कि किस तरीके से अगर हम लोग संतुष्ट नहीं है जो हमारे पास है, तो हमें लाइफ में बहुत सारी चीजों में मुसीबतें सहन करनी पड़ सकती हैं, है ना। आप अगर कोई सपना देख रहे हो, आप अगर कोई मेहनत कर रहे हो और आप लोग अगर उस सपने के पीछे जा रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, सपना देखना बहुत अच्छी बात है, बट बार बार ही एक चीज पे you know लालच में आना एक चीज को लेकर, ये कहीं ना कहीं बच्चों बहुत गलत बात है। तो यहाँ पर द नेकलेस चैप्टर के अंदर हम देखेंगे कि कैसे एक औरत जिसका नाम है मटिल्डा, मटिल्डा लॉइजल, उसने लालच में आकर और अपनी ज़िंदगी से अनसेटिस्फाइड होकर कि नहीं यार मैं तो बहुत गरीब हूँ, मुझे ये भी चाहिए वो भी चाहिए, ये सब उसने अपने दिमाग में बसा कर कितना ज़्यादा खुद के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर ली, ये हम इस चैप्टर में देखेंगे। सो, ये जो पूरी की पूरी कहानी है बच्चों, ये रिवॉल्व करती है around a selfish lady name Matilda. आपको याद रखना है कि एक लेडी है बच्चों जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है Matilda. She is unsatisfied with her life as she wants a rich husband. वो अपनी लाइफ से ना बहुत अनसेटिस्फाइड है। क्यों? क्योंकि वो ये सोचती है कि जितनी भी जिंदगी की सारी लग्जरी चीजें हैं ना, वो मैं डिजर्व करती हूँ। मुझे एक अमीर हस्बैंड चाहिए, मुझे एक अमीर लाइफस्टाइल चाहिए, सबको चाहिए भाई। बट प्रॉब्लम क्या है कि आप उस पर वर्क नहीं करना चाहते हो, आप बस ख्वाहिशें कर रहे हो, बैठ के सपने देख रहे हो, और अगर चीजें आपके हिसाब से नहीं हो रही हैं तो आप गुस्से में आ रहे हो। सो वो अपनी लाइफ से बहुत नाखुश थी। क्यों? क्योंकि उसे एक रिच हस्बैंड चाहिए था और वो खुद फैमिली ऑफ क्लर्क से बिलोंग करती थी, यानी कि इतनी ज्यादा रिच फैमिली से बिलोंग नहीं करती थी। उसकी फैमिली के पास बच्चों दहेज नहीं था देने के लिए, तो इसीलिए उसकी शादी भी एक क्लर्क के साथ ही हुई। ठीक है, वन डे, अब एक दिन क्या होता है, both the husband and the wife are invited to a party at the minister's house. क्या होता है, मिनिस्टर के घर पर एक पार्टी होती है जहां पर उसके हस्बैंड को इनविटेशन आता है, तो वो घर पर आता है अपनी बीवी को इनविटेशन देने। But Matilda does not have good clothes. अब मटिल्डा बहुत गुस्से में आ जाती है कि इतनी अमीर पार्टी है, ना मेरे पास अच्छे कपड़े हैं, ना मेरे पास अच्छे गहने हैं, तो मैं क्या करूंगी। उसका हस्बैंड सजेस्ट करता है कि तुम एक ड्रेस खरीद लो और जो तुम्हारी एक पुरानी फ्रेंड है मैडम फॉरेस्टर, उससे तुम ज्वेलरी ले लो। वो वैसे ही करती है, वो उससे नेकलेस उधार मांग के आ जाती है। अब बच्चों आगे की कहानी में क्या होता है ना, ये एक सबक है, ये एक लेसन है इस मटिल्डा के लिए। सो देखें ये, ये स्टोरी अभी तक मैंने आपको बताई ये कहानी किस बारे में है, अभी मैं आपको बताऊंगी ये कहानी क्या है। सो शुरू करते हैं, बहुत ही कम समय में मैं ये आपको पूरा चैप्टर समझाने वाली हूँ। सो बच्चों जैसे कि मैंने बताया, एक लेडी होती है मटिल्डा, एक उसकी फ्रेंड होती है मैडम फॉरेस्टर, और होता है मटिल्डा का पति। ये तीन ही कैरेक्टर्स हैं हमारी स्टोरी में। अब जो मटिल्डा होती है बच्चों, वो एक अपार्टमेंट में रह रही होती है, घर पे रह रही होती है अपने हस्बैंड के साथ, मिस्टर लॉइजल के साथ, एंड वो बहुत नाखुश होती है और अनसेटिस्फाइड, संतुष्ट नहीं होती अपने जीवन से। क्यों नहीं होती? क्योंकि उसका जो घर था उसकी ऐसे शैबी वॉल्स देखकर, है ना, एकदम डल दीवारें देखकर, एकदम फर्नीचर देखकर, टूटा फूटा फर्नीचर है, कहाँ रह रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ये सब सोच सोचकर वो बड़ी नाखुश होती है। अब ना तो वो रिच थे ना वो पुअर थे, यानी कि कहीं ना कहीं मिडिल क्लास में वो लोग आते थे, बट उसे तो अमीर होना था, वो ये अपने मिडिल क्लास स्टेटस से खुश नहीं थी। ठीक है, उसे शादी करनी पड़ी एक क्लर्क से। ठीक है, वो क्लर्क कहाँ काम करता था? In the board of education. तो बोर्ड ऑफ एजुकेशन डिपार्टमेंट में वो उसका जो पति है mister Loisel as the clerk का काम करता था। और उसकी शादी क्लर्क से क्यों हुई? क्योंकि उसकी फैमिली के पास दहेज नहीं था।
Couldn't afford to give her dowry दहेज नहीं था उसकी फैमिली के पास। है ना? अगर भाई लड़की हो, लड़की की फैमिली के पास अगर पैसा है, दहेज है देने के लिए तो हो सकता है भाई किसी अच्छे से शादी करा देते। अब दहेज नहीं है तो अपने लेवल का ही लड़का ढूंढेंगे। तो क्योंकि वो खुद क्लर्क की फैमिली से थे तो एक क्लर्क के साथ उसकी शादी करा दी। अब भाई करा दी तो करा दी, ना खुश रह रही है। एक और इसके साथ प्रॉब्लम थी कि इसकी एक जो फ्रेंड थी मैडम जीन फॉरेस्ट उसके घर जाना इसको बिल्कुल नहीं पसंद था। इसकी बहुत पुरानी फ्रेंड थी बट ये उससे चिढ़ती थी। क्यों? क्योंकि वो बहुत अमीर थी। तो जब भी वो घर इसके जागती और वहाँ से वापस आती तो बहुत रोती, क्योंकि ये वहाँ पर देखती कि किस तरीके से वो रह रही है, मेरी दोस्त कितनी अमीर है, उसके पास कितनी ज़्यादा लग्जरी है, कितना अच्छा स्टेटस है तो वो बहुत डिप्रेस हो जाती। Whenever she visited her, she became sad and cried for days together, है ना? और दिन तक रोती रहती रोती रहती। तो एक दिन क्या हुआ बच्चों, ऐसी चलता रहा चलता रहा। एक दिन इसका जो पति होता है her husband return home from work वो काम से घर आया, शाम में लौटा। तो उसके हाथ में एक कार्ड था, ये देख रहे हो? एक इनविटेशन कार्ड था उसके हाथ में। इनविटेशन कार्ड किस चीज़ का? पार्टी का, कि भाई जो हाउस ऑफ़ मिनिस्टर है, एक मिनिस्टर है मेरे ऑफ़िस में, उसके घर पर एक पार्टी है, ठीक है, वहाँ पर हमें जाना है। उसने सोचा मेरी बीवी बहुत खुश हो जाएगी पार्टी की बात करके। बट कॉन्ट्ररी कॉन्ट्ररी मतलब क्या होता है? अपोजिट, विपरीत। किस चीज़ के विपरीत? उसकी एक्सपेक्टेशन, उसकी उम्मीदों के विपरीत हुआ। उसने सोचा था खुश होगी, बट उल्टे हाथ पे उसकी जो बीवी है वो बहुत इरिटेट हो गई, गुस्से में आ गई। बच्चों, बीवियों का कुछ नहीं पता कब गुस्से में आ जाए। तो उसकी बीवी बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गई, बहुत ज़्यादा एंग्री हो गई और उसने वो कार्ड फेंक दिया, threw the card away. She was upset. क्यों अपसेट थी भाई? उसके पति हैरान हो गया कि भाई ये क्यों अपसेट है। तो उसने बताया कि she didn't have anything to wear at such an extravagant party, कि भाई इतनी बड़ी पार्टी, इतनी बड़े बड़े लोग होंगे, सारी औरतें सज धज कर आएँगी और मेरे पास क्या है पार्टी में पहनने के लिए, कुछ भी नहीं, और तुम चाहते हो कि मैं खुश हूँ इनविटेशन पे, फेंक दिया इनविटेशन। अब भाई उसका पति बेचारा क्या करे क्या करे क्या करे, वो, वो पूछता है भाई बता क्या करा जाए, कहती ड्रेस चाहिए। बोलती भाई कितने पैसे लगेंगे, मतलब ले ले ड्रेस ले ले, कोई बात नहीं बट ठीक सी ले ले। बोलती 400 फ्रांस लगेंगे ड्रेस के लिए। तो उसका बेचारा पति जो पैसे जोड़ रहा होता है अपने लिए गन खरीदने के लिए, ये आदमी ना पैसे जोड़ रहा होता है कि मैं एक गन खरीदूँगा ताकि मैं मेरे बाकी के दोस्तों के साथ हंटिंग जा पाऊँ, शूटिंग पे जा पाऊँ, है ना, शूट कर पाऊँ। तो बेचारा अपने लिए पैसे जोड़ता है, बट वो सारे के सारे पैसे उठाकर अपनी बीवी को दे देता है कि बहन तू खुश रहे, है ना, तू ले ले नई dress. So buy a new dress that he had been saving to buy a gun so that he could go hunting with his friends.
पैसे दे दिए। अब भाई ड्रेस के बाद भी वो बहुत ही ज़्यादा सैड थी। उसने बोला, भाई अब तो तूने ड्रेस भी ले ली, अब तू क्यों इतनी सैड है? तो उसने बोला, अब मेरे पास ज्वेलरी नहीं है to make herself look more appealing कि मैं और सुंदर कैसे लगूँगी, अट्रैक्टिव कैसे लगूँगी, खाली ड्रेस पहनकर मेरे पास तो ज्वेलरी नहीं है। तो उसका हस्बैंड उसे सजेस्ट करता है कि तुम बोरो कर सकती हो, उधार ले लो ज्वेलरी अपनी फ्रेंड से, मैडम फॉरेस्टर से, वो तो बहुत अमीर है। तो उसकी पत्नी बोलती है, हाँ ये आइडिया मुझे नहीं आया, मैं ये कर सकती हूँ। सो when madam Loisel, यानी कि बच्चों जब मेटिल्डा अपनी फ्रेंड के घर पे पहुँचती है और पूरी सिचुएशन समझाती है कि ऐसी ऐसी बात है, मुझे ज्वेलरी चाहिए, सो, उसकी जो फ्रेंड होती है वो बहुत अच्छी होती है, वो पूरा का पूरा कबर्ड खोल देती है और बोलती है जो तेरे को चाहिए, जो तेरे को पसंद आ रहा है तू ले ले। सो, मेटिल्डा को एक प्रीशियस डायमंड का नेकलेस पसंद आता है जो कि बहुत सुंदर ब्लैक सेटिन के डब्बे में बंद था। तो वो सब कुछ देखती है, बट उसके बाद उसे क्या पसंद आता है, एक बहुत ही खूबसूरत सा डायमंड नेकलेस उसे पसंद आता है, तो वो वो लेकर चली जाती है। उसके बाद वो मिनिस्टर की पार्टी में जाती है और वो बहुत खूबसूरत लग रही होती है। सारे के सारे जितने भी वहाँ आदमी होते हैं उसे एडमायर करते हैं, है ना, उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, उसे बोलते हैं लुकिंग वेरी ब्यूटीफुल, बहुत ही गॉर्जियस लग रही है अपनी नई ड्रेस और ज्वेलरी में। तो अच्छे से वो इंजॉय करती है और सुबह चार बजे वो लोग घर वापस आते हैं। जब वो वापस आते हैं तो इसके बीच में जो इनका पति होता है ये ऑलरेडी डोज्ड ऑफ, मतलब एक झपकी ले चुका होता है। They decided to leave and couldn't find a carriage. तो जब ये वहाँ से निकलते इन्हें कोई व्हीकल नहीं मिलता अपने घर वापस आने के लिए, है ना, कोई गाड़ी नहीं मिलती। फाइनली थोड़ी देर चलने के बाद इन्हें एक गाड़ी मिलती है जो इन्हें इनके घर पे छोड़ती है। मेटिल्डा जब ऊपर आती है और शीशे में एक आखिरी बार खुद को निहारती है तो वो देखती है अरे मेरा नेकलेस कहाँ है, तो उसे वो नेकलेस नहीं मिलता। अब उसका पति बेचारा अभी अभी घर पहुँचा होता है थक हार के, दोबारा जाता है, हर जगह नेकलेस ढूंढता है, रेलवे ट्रैक्स पे ढूंढ रहा है, जिस रास्ते से वो आए हैं उस रास्ते पे नेकलेस ढूंढ रहा है, हर जगह is trying to find out the necklace. यहाँ तक कि वो पुलिस स्टेशन भी जाता है, कैब ऑफिसेस भी जाता है कि जिस गाड़ी में आए हैं वहाँ पर, जिस कैरेज में आए हैं वहाँ पर तो नहीं छूट गया। एडवर्टीजमेंट बच्चों न्यूज़पेपर में एड भी छपवा देता है कि जिसको भी नेकलेस मिलेगा उसे हम कुछ देंगे, एक रिवॉर्ड देंगे, तोहफा देंगे। मीनवाइल वो अपनी बीवी को बोलता है कि अब तुम अपनी फ्रेंड को एक पत्र लिख दो कि जो हुक होता है, क्लास्प मतलब जो हुक होता है नेकलेस का, वो टूट गया है, हमने रिपेयरिंग के लिए दिया है, इससे क्या होगा, इससे हमें थोड़ा टाइम मिल जाएगा। ये क्वेश्चन बोर्ड के एग्जाम में पूछ लेते हैं कि क्या बहाना मारा उन्होंने, तो बहाना मारा कि हुक टूट गया है, रिपेयरिंग के लिए टाइम चाहिए ताकि हमें थोड़ा ढूँढने के लिए टाइम मिल जाए, क्योंकि उसको तो बता नहीं सकते नेकलेस खो गया। बच्चों जब एक हफ्ते तक भी नेकलेस नहीं मिला तो अब उन्होंने उन्होंने सोचा यार हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं बचा है, अब हम क्या कर सकते हैं, एक नया नेकलेस खरीद के रिप्लेस कर सकते हैं, यानी कि बिल्कुल सेम हम लोग एक नया नेकलेस खरीद लें और दे दें। एक उन्हें सिमिलर बिल्कुल सेम नेकलेस भी मिला, बट उसका प्राइस क्या था, छत्तीस हजार फ्रांस।
ठीक है, ये क्या है? करेंसी है है ना? जैसे INDIA की करेंसी रूपी है वैसे ही। तो ये छत्तीस हजार फ्रांस का था। फॉर्चुनेटली जो उसका पति था उसके पास अठारह हजार फ्रांस थे जो उसके पापा उसके लिए छोड़ के गए थे, है ना। तो इनहेरिट मतलब जो उनकी जमा पूंजी थी वो अपने बेटे के लिए छोड़ के गए, तो इसके पति के पास अठारह हजार थे, यानी कि आधे थे। आधे इस बेचारे को बोरो करने पड़े, उधार लेना पड़ा। बोलते हैं ना भैया जित-, जितना घर में है उतना खा लो, पर उधार कभी मत लो। बट इस बेचारे को उधार लेना पड़ा और बच्चे वो उधार चुकाने के लिए इन्हें दस साल लग गए। इनके लिविंग कंडीशन बद से बदतर हो गए। पहले मिडिल क्लास थे, अब पुअर हो गए। वो मूवी देखी है ना हिंदी मीडियम, देखिए उसमें क्या होता है, वो लोग एकदम झुग्गी में रहने आ जाते हैं। वो तो ऐसी दिखावा करने के लिए आते हैं, बट मैं थोड़ा पिक्चर क्रिएट करने की कोशिश कर रही हूँ कि बिल्कुल वैसी स्थिति में आ गए। जो इसकी बीवी बहुत हाई फाई बनती थी, नीचे नहीं जाती थी कुछ भी सामान लेने, अब वो नीचे जाती थी, लाइनों में लगती थी, बार्गेनिंग करती थी। अब वो एक हार्ड मसल वुमेन हो गई थी जो मेहनत करती थी। मेड हटानी पड़ी, है ना, खर्चे करने के लिए, पति को एक्स्ट्रा जॉब करने पड़े। तो दस साल लग गए बच्चों, और इनकी दस साल में इनकी जिंदगी पूरी की पूरी चेंज हो गई। पहले ही ये नाखुश थी, अब और जिंदगी बद से बदतर हो गई। इन्हें छोटे घर में शिफ्ट होना पड़ा, काम वाली हटानी पड़ी, सारा खाना मेटिल्डा को बनाना पड़ा, कपड़े धोने पड़े। इसका जो पति है वो भी मल्टीपल जॉब्स कर रहा था to repay the borrowed money, कि भाई जो किरा वो लिया है उधार वो तो चुकाना है, ब्याज भी बढ़ता जा रहा है। इन सालों में जो हमारी मेटिल्डा है वो पूरी की पूरी बुढ़ी लगने लग गई थी। भाई मेहनत कर रही थी ना, खुद पे टाइम है ही नहीं देने के लिए। एकदम बाल पूरे बैडली ड्रेस्ड, उसकी जो वॉइस थी वो लाउड हो चुकी थी, है ना, और वो एक नॉर्मल पर्सन बन गई थी। पहले वो थोड़ा ऐसे हाई फाई मैडम बन के रहती थी, अब वो नॉर्मल पर्सन बन गई थी। अब वो बास्केट उठा के ग्रोसरी स्टोर भी जाती, फ्रूट स्टोर भी जाती, रोज का सामान भी खरीदती। तो एक दिन क्या हुआ, वो अपनी फ्रेंड से मिली, वही वाली friend madam Forestier, Jean Forestier. उसके हाथ में एक बच्चा था। उसे बहुत गुस्सा आया, बोलती इसकी वजह से आज मेरी हालत है, मुझे इसे सच बताना ही पड़ेगा, I need to tell her the truth कि तेरी वजह से आज मेरी ये हालत है। और उसने पूरा एक्सप्लेन किया कि कैसे इनडायरेक्टली तू ही रिस्पॉन्सिबल है, मैं जो ऐसी दिख रही हूँ या मैं जिन हालातों में हम रह रहे हैं, मैं और मेरा पति, तू रिस्पॉन्सिबल है। अब वो उसे एक्सप्लेन करती है कि कैसे जो मैंने तुमसे बोरो किया था नेकलेस वो मेरे से खो गया एंड मुझे लोन लेना पड़ा उसके लिए ताकि मैं रिप्लेस कर पाऊँ। ये सुनते ही मैडम फॉरेस्टर बहुत ज्यादा शॉक हो गई। ये देख रहे हो कि ये मेटिल्डा देखो कैसे दिख रही है और ये इसकी मैडम देखो कितनी अमीर दिख रही है, इसकी दोस्त, है ना। ये तो जीन तो इसको पहचान भी नहीं पाई थी एक मोमेंट के लिए कि ये कौन है, क्योंकि ये इतनी बुढ़ी दिख रही थी। तो इसने इसको बताया कि मेटिल्डा जो नेकलेस तुम मुझसे उधार लेकर गई थी वो तो फेक था, वो असली डायमंड्स का नहीं था, और उसकी कीमत जो तुम छत्तीस हजार देकर आई हो उसकी कीमत तो केवल पांच सौ फ्रांस थी। सोचो, तो यहीं पर ये कहानी खत्म हो जाती। तो एक तरीके से सबक था सेल्फिश मेटिल्डा के लिए कि तुम्हारे पास जो चीजें अगर तुम उसमें खुश रहती तो आज को तुम्हारे साथ इतना सब नहीं होता। ठीक है बच्चों, सो I hope आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। See you in the next video, bye bye.
Hi everyone, so this is your chapter the sermon at Banaras. Sermon क्या होता है बच्चों? उपदेश, है ना, पहला उपदेश। और यहाँ पे मेरे पीछे फ़ोटो देखकर आपको पता चल ही गया होगा अपन किसकी बात कर रहे हैं। अपन बात कर रहे हैं बच्चों गौतम बुद्ध की, ठीक है। सो जैसे कि हमें पता है कि इन्होंने अपना पहला उपदेश कहाँ पर दिया था? बनारस में दिया था। सो ये जो पूरा का पूरा चैप्टर है ये भी सैल्वेशन, मोक्ष से रिलेटेड है, ठीक, कि कैसे ह्यूमन लाइफ में सफरिंग तो होगी, है ना। जो इंसान आया है, जिसका जन्म हुआ है, उस इंसान को जाना भी है, राइट। ये ये एक साइकिल है। अगर कोई बॉर्न हुआ है किसी का तो उसकी डेथ भी होगी ही होगी। और ये भी नेचुरल है कि अगर कोई हमारा लव्ड वन है तो भाई हमें दुख होगा, क्योंकि हम लोग ह्यूमंस हैं और हमारे अंदर भावनाएँ हैं, हमारे अंदर इमोशंस हैं, ठीक है। बट यहाँ पे इस चैप्टर में गौतम बुद्ध क्या समझा रहे हैं? वो समझा रहे हैं कि एक समझदार आदमी वही है जो दुख को अपने ऊपर हावी ना होने दे, है ना, जो दुख को ऐसा ना कर ले कि उससे आपकी मेंटल हेल्थ, आपकी फिजिकल हेल्थ खराब होने लगे। सो, यहाँ पर भी इस चैप्टर के अंदर भी बच्चों हम एक ऐसी कहानी देखेंगे, एक ऐसी लेडी के बारे में जिसका इकलौता बच्चा मर गया, तो उसे गौतम बुद्ध ने कैसे एक शिक्षा दी, ये हम इस चैप्टर के अंदर देखेंगे, ठीक है। तो एक बारी मैं ऊपर से बता दूं ये चैप्टर किस बारे में, फिर मैं आपको स्टोरी बताऊंगी। सो ये जो पूरा का पूरा चैप्टर है द सरमन एट बनारस, ये बताता है हमें the early life of Lord Buddha who was originally born as a prince in the royal family. तो अगर आप लोगों को नहीं पता बच्चों, जो लॉर्ड बुद्ध हैं उनका एज अ प्रिंस जन्म हुआ था, एक बहुत ही शाही खानदान से ये बिलोंग करते थे एंड ये एक प्रिंस थे। On being expose to the suffering of the world, फिर एक दिन क्या हुआ, ये ऐसी जंगल में निकले तो इन्होंने देखा कि इस दुनिया के अंदर कितनी सफरिंग्स हैं, कि मैं तो प्रिंस हूँ, है ना, मेरे को तो सारे चीजों से प्रोटेक्ट करके रखा हुआ है, मेरे पास तो कोई तकलीफ नहीं है। बट अगर अपन देखें बाहर निकलकर तो इस संसार में कितनी सारी you know problems हैं, कितनी सारी तकलीफें हैं लोगों को। सो, यहाँ पे शील्डेड का मतलब क्या है बच्चों? प्रोटेक्ट, कि वो तकलीफें जिनसे इनको शील्ड, प्रोटेक्ट, बचा के रखा गया था, उन तकलीफों को जब इन्होंने देखा तो उन्होंने अपना ये सारा राजपाट सब छोड़ दिया और वो कहाँ निकल गए? मोक्ष की तलाश में निकल गए, सारे वर्ल्डली प्लेजर्स पीछे छोड़ के, अपने बीवी छोड़ के, अपना घर छोड़ के, अपना पूरा का पूरा you know royal family छोड़कर वो निकल गए। जब उन्हें मोक्ष मिला, उन्होंने अपना पहला उपदेश in the city of Banaras में दिया। एंड यहाँ पर उन्होंने एक लेडी जिसका नाम था गौतमी, उसको ये रियलाइज कराया, एहसास कराया कि इंसान क्या है, मॉर्टल है, है ना। ये जो इंसान है ये क्या है, ये मॉर्टल है, यानी कि अगर ये पैदा हुआ है तो इसकी मृत्यु भी एक ना एक दिन होगी। और एक वाइज पर्सन, एक समझदार आदमी वही है जो ग्रीव ना करे, इस बात पे अपना अफसोस ना बयां करे, क्योंकि ये तो होना ही है। अगर आप लोग उस दर्द को और सोचोगे तो इससे सिर्फ आपकी पीड़ा, आपकी सफरिंग एनहांस होगी, यानी कि बढ़ेगी, कम नहीं होगी। समझ में आया चैप्टर किस बारे में है? अब इस चैप्टर को शुरू करते हैं। गौतम बुद्ध का जन्म बच्चों एक नॉर्थ इंडियन रॉयल फैमिली में हुआ था एज अ प्रिंस, एंड उनका नाम था सिद्धार्थ गौतम।
जब वह बारह साल के थे तो उन्हें भेज दिया गया था अपने घर से दूर, ताकि वो जितने भी हिंदू स्क्रिप्चर्स हैं, है ना, जितनी भी रिलीजियस बुक्स हैं, उन्हें पढ़ के आ पाए। एंड जब वो वापिस आए चार साल बाद तो उनकी शादी करा दी गई एक प्रिंसेस से, एक राजकुमारी से। Soon they both had a son, उनका एक बेटा हुआ एंड वो लोग दस साल तक रॉयल लाइफ जिए, अपना साथ रहे। उसके बाद आपको पता ही है जो रॉयल्स होते हैं, राजकुमार राजकुमारियां होती हैं, राजा रानी होते हैं, शील्डेड मतलब इन्हें प्रोटेक्ट करके रखा जाता है ना, इन्हें कोई दुख पीड़ा नहीं होता है। जितने भी वर्ल्ड के अनप्लेजेंट एक्सपीरियंसेस हैं, अनप्लेजेंट एक्सपीरियंसेस मतलब वो अनुभव जिनसे हमें दुख हो, सारी जितनी भी बेकार की चीजें उनसे छुपा के रखा जाता है। बट एक दिन जब ये जंगल में थे, जब ये अपने हंट पर थे, तो यहाँ पर गौतम बुद्ध को एक सिक मैन, उन्होंने एक बीमार आदमी को देखा, एक बूढ़े आदमी को देखा, एक you know एक अंतिम संस्कार देखा और एक मॉन्क को देखा जो भिक्षा मांग रहा था। जब उन्होंने ये सारे नज़ारे देखे तो उनको ना यहाँ पर बहुत ज्यादा भावनाएं फील हुई। उन्हें लगा यार जो मैं लाइफ जी रहा हूँ वो शायद फॉल्स है, वो शायद एक दुनिया इंसानों ने बनाई है, बट जो असली जीवन है वो तो ये है कि इंसान पैदा होगा, इंसान बूढ़ा होगा, इंसान मरेगा, राइट। तो ये सारे अनुभव, ये सारे एक्सपीरियंसेस आई ओपनर थे, यानी कि इनकी आंखें खुल गई एंड इसीलिए उन्होंने अपना राजपाट, रॉयल्टी सब छोड़ दिया और वो निकल गए एक स्पिरिचुअल नॉलेज, एक मोक्ष की तलाश में। जब उन्हें वो मिला तो उन्होंने क्या करा, अपने उपदेश देना शुरू करे, प्रीच करना शुरू करा लोगों को और अपनी जो टीचिंग्स हैं वो बांटना शुरू करा। सो पहला उपदेश दिया बच्चों इन्होंने बनारस में। अब बनारस में क्या हुआ कि एक लेडी थी जिसका नाम था किसा गौतमी। इसका इकलौता बेटा था और वो इकलौता बेटे की मृत्यु हो गई थी। आप सोचो कितनी ज्यादा दुख की बात है, बहुत दुख की बात है, राइट। अब उसको बहुत पीड़ा हो रही थी, बहुत दर्द हो रहा था, क्योंकि हमारी आंखों के आगे हमारे अपने चले जाते हैं और हम उन्हें बचा नहीं पाते, है ना, हम हम उन्हें सेफ नहीं कर पा रहे हैं, समझ रहे हो। She went from house to house looking for the medicine to bring her son back to life. वो पागल हो गई, अपने उसने अपनी सारी सेंसेस सब, सब खो दिया, ठीक। और वो क्या कर रही है, एक घर से दूसरे घर जा रही है और सब लोगों से बोल रही है कि मेरे बेटे के लिए कोई दवाई दे दो जिससे ये खड़ा हो जाए, जिससे ये वापस जिंदा हो जाए। तो लोग समझने लगे कि शायद इस लेडी ने अपना दिमाग खो दिया है। एक दिन उसको एक आदमी मिला जिसने उसे लॉर्ड बुद्धा के पास भेजा कि इनके पास जाओ, इनके पास तुम्हारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जरूर होगा। तो वो होप आ गई, उसको आशा आ गई कि अच्छा मेरे को वो सॉल्यूशन मिल सकता है, मेरा बेटा जिंदा हो सकता है। So Buddha asked her to look for mustard seeds and the seeds must be procured from a house that had seen no death. ये बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, बोर्ड में पूछ लिया जाता है कि क्या एक शर्त लॉर्ड बुद्ध ने रखी। अब जब ये लॉर्ड बुद्ध के पास गई, इसने बताया कि आप मेरे बच्चे को बचा लो, लॉर्ड बुद्ध ने बोला ठीक है बचा लूंगा।
उसमें और आशा आ गई। उन्होंने बोला तुम्हें ना मस्टर्ड, सरसों की जो सीड्स होती है वो लेकर आनी पड़ेंगी। खुश हो गई, हाँ कहीं से भी मिल जाएंगी, ले आती हूँ। बट वो बोलते एक शर्त है, तुम्हें ऐसे घर से लानी पड़ेगी जहां पर कोई मृत्यु ना हुई हो, किसी का भाई ना मरा हो, किसी का बाप ना मरा हो, किसी का बेटा ना मरा हो, किसी की बहन ना मरी हो, जिस घर ने किस, किसी की मृत्यु देखी ही ना हो, उस घर से तुम्हें मस्टर्ड सीड्स लाने हैं। तो उसमें एक आशा की किरण आ गई। Reinstated with hope Gautami once again. अब ये दोबारा एक घर से दूसरे घर जाती है, बट डिसमे मतलब निराशा, पर निराश हो जाती है। क्यों? क्योंकि उसे एक भी ऐसा घर नहीं मिलता। मस्टर्ड सीड्स तो बहुत लोग देते हैं कि ये ले मुट्ठी भर मस्टर्ड सीड्स, बट जब वो अपनी शर्त बताती है कि क्या तुम्हारे घर में किसकी डेथ हुई है, तो लोग उसको बोलते हैं यार हमें हमारे ये दुख मत याद दिलाओ, क्योंकि इतनी तो खुशी नहीं है जितनी डेथ हुई है लोगों के घर में। मतलब ऐसा एक भी घर नहीं था जहां पर किसी की मृत्यु ना हुई हो। तो वो बहुत डिसहार्टेंड हो जाती है, बहुत ज्यादा उसका दिल टूट जाता है, अफसोस में आ जाती है। और वो कहाँ बैठ जाती है? एक रोड के किनारे पे बैठ जाती है और रोड के किनारे पे उसे लाइट दिखती है, वो लाइट जो फ्लिकर कर रही होती है। फ्लिकर मतलब ऐसे टिमटिमाना, जल रही है, बुझ रही है, जल रही है, बुझ रही है। तो उसे एहसास होता है कि वो कितनी सेल्फिश थी, यानी कि जैसे ये लाइट फ्लिकर कर रही है वैसे ही इंसानों का जीवन भी होता है, वो एक दिन बुझना ही है, राइट। फिर वो कॉन्शियस होती है, थोड़ा होश में आती है कि ये जो इंसान है, जो मैन है, ये मॉर्टल है, है ना, ये अमर नहीं है, इन्हें मरना ही है। And no one could escape the cycle of life. और ये लाइफ की साइकिल है, है ना, मैं भी किसी ना किसी दिन मरूंगी, है ना, मैं हमेशा जिंदा तो नहीं रह सकती। क्यों? क्योंकि ये लाइफ की साइकिल है। मुझे पता है जब हम इस बारे में सोचते हैं हमें अजीब लगता है कि यार आज एक इंसान हमारे साथ बैठा है, खा रहा है, हंस रहा है, बोल रहा है, हमें पढ़ा रहा है, और कल को वो नहीं है, है ना। सोच के अजीब लगता है, सोच के दिल फट जाता है, बट क्या कर सकते हैं, ये साइकिल है। और यही बुद्धा उसे अंडरस्टैंड, समझाना चाहते थे। So according to Lord Buddha, feelings of grief and sorrow only increase man pain and suffering. कि जाहिर बात है दुख होगा, बट ये जो फीलिंग्स हैं ग्रीफ, शोक की, इससे क्या होगा, हमारे जो दर्द है, जो पीड़ा है, वो बढ़ेगी ही बढ़ेगी। एंड इससे डिटोरिएट मतलब खराब होना, डिटोरिएट मतलब खराब होना, क्या खराब होगा, हमारी हेल्थ, हमारी जो हेल्थ है वो खराब होगी। इसीलिए एक वाइज पर्सन, एक समझदार आदमी बच्चों वही है जिसे ये नेचर की फंक्शनिंग, जिसे ये कुदरत की फंक्शनिंग पता है, है ना। तो वो उस बात पे कभी शौक नहीं मनाएगा जो चीज बाउंड टू हैपन है, यानी कि जो चीज होनी ही होनी है। और केवल तभी एक इंसान हैप्पी और ब्लेस्ड रह सकता है। समझ में आया? So that's all guys, I hope आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। दस मिनट के अंदर हमने ये चैप्टर कर लिया। सो या मुझे कमेंट करके जरूर बताना आपको कैसी लगी video. Thank you so much, bye bye.